एक जमाने में मुंबई शहर में फुटपाथ चाप गुंडा बनकर भाईगिरी श्रूप करने वाला आज गैंक्स्टर बन कर Most Wanted Criminal Underworld Dawn की कुरसी पर बैठा हुआ है उसी नायक की special story हमारा आज का program है Drugs, Fake Currency, Illegal Businesses ये नायक बहुत से काले धंदे करते हुए भारत की अर्थ विवस्ता को चोट पहुचाने वाला एक पप्लिक एनिमी है इस नायक की गैंग में दो लोग खास हैं उसका छोटा भाई पवलू और दूसरा है गुरू तलवार सर, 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 सर सर, सर, सर We are doing our job sincerely हम उन्हें हर हाल में पकड़ के रहेंगे, ओके? Hey, Daddy Sir, आप एक साल से बस यही बात कहते आ रहे हैं कुछ नया कहूं क्या हम से नहीं हो पा रहा है We are inefficient Are you happy? तो सुना आपने कमिश्टर साहब का जवाब Daddy, टीबी वालों ने आपको ऐसा कहा है इसलिए आपको फील हो रहा है क्या नहीं बेटा Daddy, उसे कोई नहीं पकड़ सकता क्या आज वो दुनिया का सबसे बड़ा क्रिमिनल क्यूं नहीं हो फिर भी वो कानून के सिकंजे से नहीं बच पाएगा और उसे फिनिश करने के लिए उसका बाप आ रहा है बुराई को जड़ से खत्म करने के लिए वो मिसाइल बन कर आ रहा है बदए कर दो झारी करें बदए कर दो दू आ प्रिको ढ पाप बापरे बदए कर दो दू पापरे रहा है प्रुट ऐस सुख पाएगा बदा़ एमने के लिए उसे बज़ को दोड़िए नहीं दूने को चे से लिए पुछ पाएगा इवी में क्या देख रहा है डायरेक्ट देख भाई यह पुलिस वाला है भाई गुट पावर का पता चलते ही प्रोफेशन क्या है यह तुने बता दिया यहां जितने भी पुलिस वाले आई कुछ तो बिग गए और कुछ पार्सल हो गए क्या चाहिए तुमें अच्छा है बहुत जल्दी समझ गया गुरु तलवार कहा है गुरु तलवार मुंबई में ही रहता है वो सनी सुपारी के साथ है तेरी बात मैं मान लेता हूं लेकिन मैं फेराऊंगा मेरे पापा हमेशा कहा करते थे आँख वाले सिर्फ सामने देख सकते हैं लेकिन दिमाग वाले लोग चारों तरफ देख सकते हैं सर हमारा वेट करने की बज़ा टारेक्ट अटैक करना ही बेटर रहेगा कब क्या करना यह मुझे तुमसे नहीं सीखना है आम यू सुपीडियर ऑफिसर अटैक करने के बाद भी गुरु तलवार यहां से निकल गया तो और शुड़ वी टेक चांसे सर मैं कंफर्म हूं कि व रिस्क लेने आला ओफिसर हूं इसे लिए आज इस पोजिशन है जस्ट वेट फॉर मैं सिगनल सिगनल कैसे देंगे सर सीटी बजा कर दूंगा अगर हम नहीं सुन पाए तो चिलाओंगा कैसे समझा बलड़ी इरिटेटिंग बगास कोने बितू इधर किसली आया यह यह सर मैं क्रियल स्टेट एजेंट हू सर रपटी दिखाने के लिए बगल की बिल्डिंग में आता कलती से आ गया बायर्स मेरा बाहर इंतजार कर रहे हैं मुझे जाने दीजे सर ए तुम यहां क्या कर रहे हो है अर किस किसम के ब्रोकर हो तुम हम लोग पाजू की बिल्डिंग भारत इस तुमच्छ आम यह सिनियर ओफिसर रस्पेक्ट से बात करो वन्हारी कंप्लें पुलिस कमिशार से कर्दू इस प्रेंगोन पैँ टालु टोटों यह सुठार दुम यह सुठार गालृ लाएरेएर जिएेऊ waे ढाएरे पारे भी ठारे लुब झालो निता क्योंडों दोले सिता दिता लाका लुब मेंदिक वेजे़्ये दिता की अभाइरे लुब抗िणाने लुब धुएरे लुब 내 वोल दन भरन, थैंक यू सर, उस नायक गैंग का गुरू तलवार खास आदमी है, उसके हाथ आने से हमारा काम काफी आसान हो गया है, वोट यू से गुद मॉनिंग, सर, गुद मॉनिंग, क्या हुआ, ऐसे क्यू चल रहे हो, सर, बुलेट लग गई है, सर, पिछवाने पर गोली कैसे लग गई है, सीनी चरकत, ऐसे लोग करते है, वट, जी हां सर, शूट करते समय, गोली कलेचा का पास से लोग, यह जूट बोल रहा है सर, च बुद्टे के जैसे मार दिया ऐसे, यह कुटा ही तो है सर, पेशेंस तो है ही नहीं सर, घुस्सा मनाग पे रहता है इसके, वो दोनों उगर नहीं रहेंगे, तो पुलिस और पोस्ट मैन में कोई फरक नहीं रहेगा, यह खेल हमेशा नहीं चलता है, स्टार अच्छा है, इ पुरू तलवार मेरा बिजनस पार्टनर है, लेकिन वो सरकारी गवाह बन गया है, उसे पनिश्मेंट देने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ रहा है, कोई आप्शन नहीं है, सुनिये, पावलू, तुझे किस हुआ तो नहीं, तुभे कुछ नहीं है, तुभे कुछ नहीं सर, ये लॉक अप डेथ है, इतनी टाइट सिकेर्टी के बावजूत, उसकी हत्या कैसे हो गई, इसमें आपका क्या रियाक्शन है, इस केस को हैंडल करने वाली टीम को, अल्रेड़ी सस्पेंड कर दिया गया, एक नई कमीटे हम बना रहा है, उसकी रिपोर्ट आने के बाद हम जरूर एक्शन लेंगे, तो क्या हुआ भाई, इस से पहले के गुरु तलवार मेरा नाम बताता, उसकी सांसे ही रुक गई, आपसे जीतने की किसमे इम्मत है भाई, ऐसा कोई एक मिलना चाहिए यार, लगता है, उपर वाले ने ऐसे मर्द को पैदा ही नहीं किया, जब मैं गायतरी मंत्रे बढ़ रहा था, तब मेरी दादी मा मेरे वॉइस के वाइबरेशन कैच कर रही थी, भरत देरी लाइफ में टर्निंग पॉइंट आने वाला है, किसको पता था, यह टर्निंग पॉइंट सस्पेंड बादेगा, यह टर्निंग पॉइंट नहीं है, ये डेडेंड है डेडेंड को स्टार्टिंग पॉइंट मानकर आगे बढ़ने वाले को ही असले पुलिस कहते हैं ओवर कॉन्फिडेंट तो नहीं है तू विक्रम सर पावर और बढ़ा होगे तभी ये मुझ खोलेगा नो सर ये मर जाएगा हां तो मर जाने दो इसे क्यों कोट केस और जेल के चक्कर काटने में टाइम वेस्ट करना सीधा उपर के टिकेट कंफर्म करा देते हैं ने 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 ऐसा मत करो साहब मैं सब कुछ बताता ह ना एक कहां रहता है यह में से किसी को भी नहीं नहीं पता उसे किसी पर भरोसा नहीं उसका भाई बबलो ही अक्सर हमारे कॉंटेक्ट में रहता है इस वक्त वो कहां मिलेगा बता नहीं सहाब लेकिन महीने में दो बार वो स्पेन जाता है वहां उसकी गर्फरेंड रहती है इससे जादा मुझे कुछ नहीं पता सा अगर बबन शेर को वर्दी पहना कर ड्यूटी पर भेज़ दो तो शिकार पक्का मतलब ऑपरेशन स्पेन बबलू की गलफ्रेंड रहती है पॉसेसिव इन क्वेनी अली सो अपार्टमेंड फ्लेट नमबर तैन्तो त्रेस जानता हूं तुझे स्पैनिश अच्छी आती है तैन्तो त्रेस मतलब कितना होता है 102 भरत 102 Is everything set? Curator Welcome वक्त की बात है यार हर किसी का टाइम होता है और वो टाइम मेरी दादी कुंडली देखकर बताती है अरे शास्त्री तू एक काम कर एसीपी की नौकरी छोड़कर अपनी दादी के साथ मिलकर टीवे में कुंडली बताने का काम शुरू करती है मेरी दैदी के बारे में तुम ऐसी बाते मत करो अरे परफेक्ट पडली सिटी उने मिलती ना तो मेरी दादी काहां से कहां पौँंच ती पताए मेरे दादा की डैथ आपके दिव्य शक्ति के बारे में डाउट है लो उसे बात करो दादी मा नमस्ते तुम्हारा नाम क्या है जी मेरा नाम भरत है चल मेरे कुछ सवालों का जवाब दे उधर क्या चल रहा है यह मैं तुझे बताती हूं तुझे कंड़ा तमेल देलगू मलयालम हिंदी कौन सी ल ज़े ठूंटी हूए आने वाली है तेरी जिंदगी में एक राज कुमारी आने वाली है राज कुमारी है अरे सामने तो देख 一起 वालों देलगे तेलरी तेल दो सी वालों कंड़व तो हलो हाँ जेम्स कमिंग कमिंग आण देवे जेम्स का फोन आया मुझे तुरंच आना होगा अरे रिंग तो हुआ नहीं यार साइलेंट मोड बे डाला है हम भी साथ चलें क्या नहीं मुझसे अकले में मिलना चाहता है मुझसे ओला में या जा हम कड्या है medicine मुझसे कीम एव की talking और या प्लेंकन आख दो और अवा होगा यार शास्तरी, तू कुछ भी बोल, जब भी मैं तेरी दाली मा से बात करता हूँ ना, तो ऐसा लगता टीवी पर सुभा सुभा कोई साधवी प्रावचन दे रही हो, उन्होंने क्या कहा, अरे वो लड़की दुपारा यहीं आस-पास दिखे कि ऐसा कहा, जिप गई, कहा, यह यहां क्या कर रही है, मेरे खाल से बबलू की गल्फ्रेंड, यही होगी, गल्फ्रेंड, शास्तरी, यह क्या हो रहा है, यार, लगता है कि दादी के पावर को यहां का टावर कैच नहीं कर पा रहा है, अब तेरी, तू और तेरी तादी, यह पावर टावर, यह सब क्या है, पंक्चर हुए टायर को मेरी गाड़े में फिट करने की सोच रहा है, उस लड़की को देखते ही मुझे शक हो गया था, तू और तेरी दादी ने एक ही ट्यून में राख सुना कर मेरा मूड खराब कर दिया, हम्, रहने दो, आने दो, कोई ना कोई शॉपिंग मॉल में जरू तक राएगी, तुझे कैसे पता, आल पेकिट अप टुमारो, या शॉओ, देखो वो यहीं आ रही है, वो यहीं आ रही है, वोट्स प्राब्लम, वाय यू गाइस फॉलिंग मी, अंग्रेजी बिली को डेलिकेट तरीके से डील करना होगा, अरे आ इस ते बोल वो सुन जड़, इस अंग्रेजी बिली को कहा हिंदी आती होगी, मुझे भी हिंदी आती है, आती है, तो क्या हुआ, काफी शॉप में आया है, काफी पीने के लिए, तुम्हें फॉलो करने के लिए नहीं, बाइद आवे, तुम इतने भी खुबसूरत नहीं हो कि तुम्हें कोई फ कि अगर पसंद आ गई, तो डाइरिक जाकर डेरिंग के साथ प्रपोस करते हैं, और ऐसे लड़कों को ही मैं रिस्पेक्ट देती हूँ, तुम जैसे को देखती हूँ, तो खून खौल जाता है मेरा, यह, तु समझती कहा है खुद को, मैसूर में जाओ तो मोग्रे जैसी ल थे पीछे जो है उसका बिजनस उसके पीछे जो है इसका बिजनस यह सब मैं जानता हूँ, नॉन्सेंस यह बल सो, वाच थैन तो ट्रेस है, okay अरे यार क्या बताया इसने उसलड़की का फ्लैट नंभर 102 नो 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 तेंतो त्रेस है वन और त्रेस को वन जीरो टू बताया था ना तुने तुने थोड़ा नंबर में गड़डी होगी इसका मतलब वो बबलू की गर्फरेंड नहीं है शौर बिल्कुल नहीं है तू खामखा हो लज गया उससे तुम लोग इमेडियर उस बबलू की को ट्रेस को और तू और तू तब तक मैं जैंस से मीटिंग करके आता हूं ओ माइग गॉड्ट सौरी माम अम लिजे कहां देर हो गई हम लोग कब से वेट कर रहें चल बोट में मामी वो बोट नहीं फैरी है ओहो दोनों इंगलीशी है ना चल तू कितना अच्छा है ना हेल अच्छोडी हाई तुम इंडियन हो ? जी हाँ मेरा नाम भरत है हम पदमा इस इस माइ स्माल जोचा प्रिति यह वेर बिग जोचा परिनीति कितने क्यूट नाम रखे आपने पना दी यू कॉल पदमा दी यहां क्यों अच्छा नहीं लगा अहां अच्छा नहीं लगा आगा अच्छा ये बता, हॉलिडे में स्विजर्लाइंड जाने की बजा है, आप लोग यहाँ स्पेन में क्या कर रहे हो? हे, यू मिस्टेक, नॉट हॉलिडे, मेरी ठोटिल में फैशन शो चल रहा है, वहाँ परिनिती अपने डिजाइन किये हुए कॉश्यूम्स प्रेजन कर रही है, उसके लिए सेफरेट मॉडल से लिए हैं क्या? अरे आप खुच कर लेती हैं, इस उमर में कैसे ब्रदर? खैर छ मैं भी सेकंड टाइप का ही लड़का हूँ, इसका मतलब क्या है ब्रदर? अरेनिती सब जानती है, मतलब तुम दोनों एक दूसरे को पहले से चानते हो क्या? अफकोर्स, तुम बहुत इंटिलिजन्ट हो, अपनी सिस्टर की तरह नहीं हो, मॉम, लेस्ट को और रोफ है, ब तुम ने ऐसे क्यों कहा? तुम मैं लगते है कि मेरी दादी ऐसे पबलिसिटी के लिए करती है, पताए मुझे कितना दुख हुआ, इतना दुख तो मेरे दादा के स्वर्गवास पे भी नहीं हुआ, अरे चोड़ना यार शास्त्री, मैंने कहा ना तेरी दादी से ज्यादा तो उस परिणीती को मैंने जो मुँ में आया वो बग दिया, उसका नाम परणीती है, ये कैसे बता चला तुझको, इसकी दादी नहीं बताया मुझे, भरत, वो बबलू की गर्ल्फिंड आई है, ये तो दिखने में ही खतरनाक लेडी लग रही है तुम सब इस पर अच्छे से नजर रखना, क्यों तेरी नजर परणीती पर रहेगी क्या, यार ये इतनी टेंशन में क्यों दिख रही है, और ये बात केसे कर रही होगी, अपने फादर से कर रही होगी, लगता है उसका फादर बहुत इस ट्रिक टाइप का है, पढ़ाई क इसी चल रही है, दिन रात एक करके बहुत पहनत से पढ़ रही हूँ, मैंने पहले सही परिनीती IPS का बोर्ड बना कर रखा है, ओकी डैडी, डेफिनेटली बनूंगी, इससे बात कर रही है तू, डैडी से, पता नहीं मेरा दिल बहुत घबरा रहा है, तेरे पापा ने तु जूट बोलकर आए है, वो गलत है की नहीं? किसी तरह से situation manage कर लेना है? मैं क्यों situation manage कर ओ, सच्चा ही बतादेتा हूँ, देखो मैडम, तुम अलग हो, वो अलग है, हालात अलग है, पर्सन अलग है, परपस भी अलग है हेई, तुम मुझे इस तरह फॉलो क्यू कर रहे हो, एक्स्क्यूज मी, सिक्यूरिटी, सिक्यूरिटी इतना तमाशा करने के जरुवत नहीं है, मैं एक पुलिस वाला हूँ, एक क्रिमिनल को पकड़ने के लिए मैं इस देश में आया हूँ, तुम उसके गल्फ्रेंड होगी, ये सोचकर मैं तुम्हें फॉलो कर रहा था, लेकिन बाद में, जब मुझे सच्छाई पता चली, तो म मैंने तुम्हें बहुत परिशान किया, लेकिन अब तो मुझे अच्छी लगती हो, अगर मैं पसंद हो, तो अगले लग जाओ, यार, बता तू इतनी टेंशन में क्यों है, आज मुझे प्रेजेंटेशन देना है, यार, अब तक जो कॉम्पेटीशन हुए है, उसमें तेर का ही डिजाइन सिलेक्ट हुआ है न, जिस्ट रिलाक्स, ओके, हे तेरा बैक का अन, लगता है तु बाहर भूल वही है, ओ, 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 हलो, सबूश है थी, हलो, इसकी उसमें, हलो, मेरे इतने दिनों की सारी मेरे ट्रेस्ट हो गई, परिनिती, प्लीज, शांत हो जा, बापा से जूट बुल कर आयती, यह से की ससा है, लड़के लड़कियों को फॉलो करते हैं, तो तुम इरिटेट होती हो, गालियां देती हो, लेकिन उसमें भी एक अड्वांटेज रहता है, यू नो सम्थिंग, डिपार्टमेंट के सारे लोग मुझे लखी मानते हैं, आल दे बेस्ट, आइम शूर तुम यह कॉंटेस जरूर जितोगी, गुड लग्ट, भरत, तुम्हें लगते है बबलू इसे मिलने आएगा, वो जरूर आएगा, पुलिस वालो में फोकस के साथ साथ पैशन भी होना जरूरी है, अरे वो नरसीमा कहां गया, अरे फोकस कर र मेरा मजा गुड़ा रहे हैं, नहीं, रियल में यार, इसलिए तो तुम्हारा प्यार सक्सेस हुआ है, प्यार वियार कुछ नहीं है, शास्त्री, लडकियों को तो यूही पटा सकते हैं, सेम कलर का ड्रेस पहन कराएंगी, सेम स्पीच देंगी, लग इचादर कहो या लव स ही है, मैचिंग होती है, शादी के बाद साडी में पूरी तरह लिपट कर बस घर के अंदर पड़े रहना है, तुम जोक मारे हो, छोड़ो ना बस, इसमें काईगा जोक, शादी के बाद उसे घर पही रहना है, समझा, और वो, उसके माबब को जरा भी अकल नहीं है, शास्त है ना, काटून नेटवर्क के सारे काटून कारेक्टर्स, एरे छोड़िये ना बस, वो सुन लेंगी तो उन्हें बुरा लगेगा, सुनने के लिए वो अपना कान यहाँ छोड़के गई है, वो कान के साथ तुमारे पीछे घड़ी है, तुमने मेरी हेल्प की, इसलिए थै गुमती रहती है, टाइप टू, ऐसी लड़कियों को पटाना बहुत मुश्किल होता है, उनके पीछे युध्ध हो जाया करते हैं, इतने रिस्क के बाद भी, उनके मिलने की कोई ग्यारंटी नहीं होती, मैं उन्हीं में से हूँ, ऐसी दोरी जिन्दगी जीना छोड़ दो शास्त्री, इसने एंट्री कब मारी थी, जब तुने का ना के लड़की को युँ ही पटा सकते हैं, तब ही आ गई थी, ओफेक्ट टाइम, यार इशारा नहीं कर सकता था, अरे मैं इशारा कैसे करता, वो मेरे सामने ही खड़ी थी, हाथ पैर कुछ भी मार देता, वो मेरे अरे जाने दे छोड़ यार, यह टाइप टू की लड़की है, इसके लिए हम वार करेंगे, फिर भी है मिले की किने, इसके कोई गारेंटी नहीं ही, बौडी एकदम सुख़ी है, चेहरा जले भी जैसा है, यह लोग बिलकुल सड़ी हुई तरकारी जैसे होते हैं, कलर तो से शास्तरी, लगता है कनेक्शन पूरा कटिया है, अंड्रिट पिसंट हाइ, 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 भारत, बबलो आगिया है हाइ, हाइ, स्वीटार्ट, माइ बेबी, माइ डालिग, माइ स्वीटी पाइ, हाइ क्यों बबलो, इतना लेट क्यों हो गया है, होई, कहार है भे तू, आटोग्राफ लेने के लिए ना ही तू कोई बड़ा स्टार है, और ना ही में तरफ है, पुलिस कि अगके आगा अगा कोई ए रेकर, या कि अग कोई है, ना ही में तरफ है, तर एकाँ मैं तर भी बड़ार्फ है, हाइ इह, जडिश्दे ले, आड़ान में तर एकाँ प्लीज डोंट जूट में प्लीज डोंट जूट में गूंदला ए नायक कौन है रे तू पुलेस डिपार्टमेंट ने जब से तुछे फरार घोशित किया है तू डेंजर जोन से बाहर आ गया है ये मत समझ छोड़ोंगा नहीं तुछे जब तेरा पूरा डिपार्टमेंट मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाया तो तू अकेले क्या कर लेगा डिपार्टमेंट को भले ही तुने खरीद लिया है लेकिन मुझे तू नहीं खरीद सकता मैं तुझे ये सोचने पर मजबूर कर दूँगा कि तू पैदा ही क्यों हुआ अभी मेरा भाई किदर है मेरे पैरों में गिरकर अपनी जिन्दकी की भीक मांग रहा है बाई डर लग रहा है भाई सेवनीप्लीज अगर मेरे भाई को कुछ हुआ न तो तुझे मैं जिन्दा दफन कर दूँगा दुश्मन को मैं मौत के सिवा कुछ नहीं देता तुझे मैं कहीं से भी ढूट कर मारूंगा जोर से बोल तुझे मैं कहीं से भी ढूट कर मारूंगा त्राइ करना बेस्ट अफ लग प्लीज डूट चुट में अब लूट परिनिती वो देख भरत आ रहा है क्या है अब क्या सौरी कहने आये हो नहीं गुट बाइ कहने आया हूं अगर मैं तुम्हारे स्टाइल से कहूं तो लड़के टू टाइप्स के होते हैं टाइप वॉन देख लिया पसंद नहीं आई मुस्कुरा कर आगे बढ़ गया टाइप टू ऐसे लड़कों को लव मैटर स यह तुने क्या किया यार तुने खुद ही उसे अपने लाइव से डिलीट कर दिया स्ट्रेट जाकर अगर काम नहीं बना तो रिवस आना पड़ता है शास्त्री अब प्यार उधर शुरू हो चुका है दादी मा की भविशवणी सही साभी थोगी हम सब के होते हुए मेरा ब जादा यूज करता है जज सामने हो तो भी उसके करेक्टर को जज नहीं कर सकता दुश्मन की तारीफ करता है सुनो सर उसने मेरे भाई की वीक्नेस का फाइदा उठाया है उसकी वीक्नेस क्या है यह पता लगा हो कि सर क्रिष्णा भाई को हमसे दूर गए 14 साल गुजर गए लेकिन उनके सपने उनके इरादे हमसे कभी दूर नहीं हुए और हम ऐसा कभी होने भी नहीं देंगे क्योंकि यह जीवत है हमारी सुच और यह बदवी और आप सब का प्यार यह सब कुछ क्रिष्णा भाई की दीवी भीक है अपनी आखरी साज तक क्रिष्णा भाईया चंता के लिए ही जीते रहे हैं आज भी वो हमारे बीच में है अपनी आखरी साज तक वो हमारे दिलों प वाल हुआ हुआ है कर दो आ हुआए! एद अब! एक्षुर! कर दो, एक्षुर! तुम्हारे पिताजी 14 सालों के बाद कौमा से बाहर आये हैं ये एक चमतकार है ब्रेंड के इंटर्नल पार्ट में गहरी चोट लगने की वज़े से ऐसा हुआ था ऐसे पेशेंट को हमेशा खुशहाल और शांत वातावरन में रखने से जल्दी रिकवर होने के चांसेज रहते हैं स्ट्रेस अथ्वास सदमे वाली बाद हुई तो वापस कौमा में जा सकते हैं ये उनके जान के लिए ख़तरा है ये वर्दान है या श्राप समझ में नहीं आ रहा भाई साब को खुश रखना है और भाई साब की जान है जनता और वो समझते हैं कि जनता भी उन्हें अपनी जान समझते हैं तुम्हें भी वो एक एमेले के रूप में ही देखना चाहते थे लेकिन तुम जनता से बहुत दूर हो और तुम्हारे चाचा भी इस दुनिया में नहीं ये बातें अगर भाई साब को पता चल गई तो नहीं पुपाजी पापा अभी अभी कोमा से लौट आये हैं हमारे लिए जनता को देखने की आस लिए अगर जनता के प्यार के साथ हमारा भी प्यार चुट जाए तो कोई तकलिफ नहीं होगी कि इस महल के खोशियां चीनकर इस महल का राज दरबार चलाने वाला मैं ही हूँ प्राइम तो मेरे लिए हाईस क्रीम की तरह है नोबडी केन स्क्रेच्च मी नहीं कहना यार स्क्रेच्च मी का बतलबे खुजली करना कैश्मी का बतलबे पकाड़ना अबिंग में सुधार लेना ना यार टेक हो गया करो ना मुझे सजेशन दे रहे हो और किता रीटेक करोगे नुक्सान भर कर दोगे क्या इतना ही आक्टिंग का शौक है तो किसी कला मंदिर में भरती हो जाओ अगर एक भी रीटेक और वा तो बिना कन्वेस दिया तुम्हें आसे भगा दूगा तू मुझे भगा और इसे दस जर पे सब्सका दे रहा है कौन है ये कॉमेडी पीस इस घर में रामकुपाल लाम का एक अकाउंटेंट था उसने ये घर अपने मालिक से खरीद लिया ये उनकी लड़की को पटा कर सारी प्रोपरटी पर अकेला कुंडली मार कर बैठा है उपर से इसको एक्ट सब्सक्राइब करता है ना ये हीरो का लोकेशन फिक्स करने आया है सब्सक्राइब यह सिर्फ एरो नहीं है ये डिरेक्टर प्रडूसर सब कुछ है वो जो हमारे भूत पूरुवा एम एले क्रिशन प्रसाजी थे ते ना उनकी लाइफ पर हम एक फिल्म बनानी जा रहे हैं यहां जानते हो इस हमेली के पुराने उनर बनने वाली फिल्म की शुटिंग यहां नहीं करेंगे तो क्या मंदिर मस्जीद में करेंगे आपने सही कहा मैंने शुटिंग की पूरी तायारी कर लिए आप पेमेंट क्या लेंगे वो बतेंगे पेमेंट देने आये हो तो भी भूशन ओ ढूअः झा को मिला है क्या मिला नहीं मैंने खुधी ले लिया रहे सर ने जो फिल्म बनाने चाह रहा हूं उसमें आपको जरूर मिले का मुझ ले लिज़े सर मुझा चाहिए करवा लिजे सार रेखते जाइए सार मैं आपको क्या से क्या बना देता कि आपके टैलेंट कि टेक स्लाइट्री टूट्स राइट पैन राइट या फिक्स करो अच्छा अब कु सुनाए देरा है उसलिए प्राइट कामेरी को तुपार नहीं नहीं पड़ेगा कि अच्छारा लेफ्ट में घुमाओं नमस्का आज के हमारे इस प्रोग्राम में सभी का स्वागत लेए प्रोफेशनल ना होते हुए भी तुमने हमारा बहुत सपूर्ट किया अरे क्या तू भी ना यार मोहन पापा होश में आ गए हैं ये बात बाहर किसे को पताना चले उनके अहसानों का कर्ज सुकाने का मौका मिला है वह ये मौका कैसे जाने दे सकता हूं मौका कैसा कर्ज मुझे सबसे पहले जूने अर्टिस्ट का मका उन्हों नहीं दिया था आज दो वक्की रोटी उसी बतालत खारा हूं ये उनी की दीवी भीग है भीग मत कहो एहसान मानते हो यही बहुत है आप हमेशा खुश रहोगे एहसान भी करते हो और एहसान मानने भी नहीं देते हो आप भी अपने पिता की जैसे ही हो भाई आपको इस वक्त मुंबई नहीं आना चाहिए था मेरे भाई को किसने मारा ये पता लगाने के लिए तुस्से कहा था क्या कर रहा था इतने दिनों तो क्या हां चला है मुझे एडवाईस देने हां भाई गुरु तलवार के मडर के बाद डिपार्टमेंट की सीच्वेशन बहुत टाइट हो गई है कमिशनर सारी बातों को मुझे कैसे करेगा मुझे नहीं मालू इमीडियेटली वो ओफिसर कौन है और कहां मिलेगा ये मुझे जानना है चाचा सुनो ताउजी होश में आगे भाई साब हमारा भारत एमेले बन गया है भारत है यो हुआ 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 कर दो कर दो जानकी जानकी बहन जानकी कहा हो तुम भाईजाब क्या हो बहा नो अरे मेरा छोटा भाई सत्याका रहे हो पापा को पता चलेगा तो वह नारास ठोड़ी होंगे अब अमेरिका चला गया लेकिन क्यों साइब वह अमेरिका गए है वीजा का प्रॉबलम हो रहा है इसलिए वह आने पार है थीक है रहने तो बेटा उसे अपनी पढ़ाई पुरी करने तो अच्छा सुनों बेटा एक पर उससे बात करने का दिल कर रहा है, जरा उसे फोन तो लगा है, इसमें कौन से बड़ी बात है, लेकिन इस वक्त वहां रात है न, तो सुबह बात कर लिजेगो उन से, अरे, लेकिन उस वक्त तो हम सोते रहेंगे न, यह सही कह रहा, अभी बात करना ठेक होगा, चल ए सत्या, कैसा है तु, मैं फर्स गलास हो भईया, आप बताईए आप कैसे है, अरे, मुझे क्या होगा, मैं तो बिल्कुर ठीक हो, अच्छा रखता हो भईया, ठीक है सत्या, चलो बात तो हो गई, अच्छा सुनो, वो रुद्रेश, नरसिम्मा, शिवा, वो लोग ये क्या हो रहा है, ये तो सवालों पे सवाल पूछे जा रहे हैं, आप ठीक हो जाएंगे, तो पैदल चलकर वो कशी जाएंगे, ऐसी उन्होंने मनत मांगी थी, इसलिए हो वहाँ गया है, ये मेरे किस जन्म के पुर्णी का फल है, जो मुझे ऐसे अपने लोग मिले, भरत बेटा मुझे किसी तरफ बाहर ले चलो, मेरा दिल कर रहा है कि मैं अपनी जनता से मिलूगा, ये ही है, ये ही आपकी प्रॉब्लम है, जॉक्टर ने आपको रेस्ट करने के लिए कहा है, आपको कहीं नहीं जाना चाहिए, बेटा, आये बाबा, जनता आपसे मिलना चाहती ह अज़ी आपकोन चाहिए, ये ही आर्टिस तो बिल्कुल क्रिश्न प्रशाद जैसा लग रहा है, और फिल्म बन्दे तोंके जैसा ही आर्टिस्ट खुझके लाना पड़ेगा ना, तो एक ने से लूगुर को थोड़ी खड़ा करें, चाहण जिन्दाबाद बोल कि आप सब लोग कैसे हैं हम बलकुल ठीक भाईया सरकार से मिलने वाली सारी सुभधाएं मेरा बेटा आप लोगों तक पहुचा रहा है ना भाईया सच बात तो यह है कि आपके बेटे आपसे भी अच्छे ढंग से हमारा ख्याल रख रहे है तुम जिसे बेटे को पाकर आज म ब्लेली बॉक करके यह सब क्या करगा अरे आप हम पर इस तरह शक्यों कर रहे हैं कर रहा हूं मैं क्या करूं मिस्ट भूषण जी रियलेटी स्यो में वो सब नहीं होता इस Şu है Сам किस तरह आप ने बिग बोशो देखा एंह यह भी उसी की तरह है बॉस का बौश शो बॉस का इस चो कौन सा कॉंसेट है कृष्णाजी अगर जिंदा होते और उनका लड़का M.L. बन गया होता तब वो क्या फील करते और कैसे फील करते यह सब सिक्रेट कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है इस तरफ यह सारे कैमरे क्रिश्णा जी की कैरेटर को फॉलो कर रहे है और उनसे जोड़े सारे कैरेटर को स्पॉर्ट की जरूत के हिसाब से कवर करते हैं ओके भाई अब सारी बाते समझ में आ गई लेकिन इसमें पीवी भूशन का कैरेक्टर की धर है आपको पॉजिटिव कैरेटर चाहिए या फिर नेगेटिव कैरेक्टर करके क्या करूंगा मुझे चाहिए नेगेटिव मेरे टेलेंट का फुल उप्योग होना चाहिए आपके अंदर के टैलेंट को केस तरह इस्तिमाल का है आप पेपर में देखकर इतना खुश हो रहे हैं जब सामने देखेंगे तो कितना खुश होंगे मैं सामने देखू भाई कहां चलिए ना बाहर चल के खुदी देख लीजिए आउटसाइड अलर्ट फादर इस कमेंग क क्यों बाबुलल जी कैसे हैं अब क्या बता हो भाई उस सूध खोर से मैंने अपनी बेटी की शाधी के लिए 25,000 रुपए लिये थे देखे न ब्याज पे ब्याद लगाकर मुझसे एक लाख रुपए लिये उसने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई ऐसे तकलीफ के स सुनाये तुम हमारी जंदा को बहुत लूट रहे हो और नहीं तो क्या मेरे पैसे वापस नहीं करेंगे तो मैं उनकी पपी लूँगा क्या क्यों बै आवाज बहुत उची हो रही है ये डायलोग बोलकर मैं तुमारी सामने गिड़िग रहा हूंगा इस बाड़ी के सबक सिखाए बिना नहीं रहता क्या सबक सिखाएगा क्या बोल उपर वाले का मिस्त्री है क्या तू बड़े जोड का मारा या इतनी जल्दी धीले मत पड़ो सही तरह से रो तुमारे वीक पफॉर्मेंस से वो लोग लाइम लाट में आ रहे हैं अगर ज्यादा धीले नजर चलो अपना काम करो अगर यह है भाई तो मैं भी हूँ बड़े बापा तुम्हें क्या चाहिए हां ऐसे लालटिन की तरह मुझ के लटका के खड़े हो हां क्या इनका प्रॉब्लम बताओ ना क्या है कल शाम होने से पहले तुने जिन-जिन से ब्याज लिया है उन्हें चलो चलो सब घर जाओ कल पैसे ले जाना चलो तेरी एक थपड़ नहीं उस लालची सुथ खोर की आलत खराब करती है यह तो कुछ भी नहीं है भाई साब असेंबली में जाकर देखिए सारे इंडिपेंडेंडेंट कैंडिडेट इनकी बहस सुनकर टेबल थप थपा कर सप सपोट है ना वैसी उनका सपोर्ट इसके साथ है ओ यह तो बहुत अच्छी बात है अचा सुनो भाई साब की बात आई तो याद आया वह इस बग कहां है वो तो चले गए नहीं जाएंगे कहां हिमाले गए गुजरे हुए यादगारपलों की शूटिंग के लिए वो तो भ अपनी जुबान पर कंट्रोल रखी है कोशिश तो पूरी करता हूं लेकिन एक्साइटमेंट में कुछ ना कुछ मेरे मुंसे निकल ली जाता है नेक्स टाइम देखना मैं परफेक्ट बात करूंगा नहीं बिल्कुल बात निकरूंगा मैं मोहन भाईसाब उसने मेरे काल प शूटिंग होगे नहीं तो पैकप करवा दूंगा ऐसी बात नहीं है भरत उसके लिए पीवी भूशन जी मानेंगे क्या किसी तरह मना कर शूटिंग लोकेशन यहां से तुरंट शिफ्ट करवा दो वरना दो करोड रुपया पीवी भूशन हमसे वसूल लेगा समझ गया न और अजर उनका कराथ दिया तो अर्य मैंने कर दिया इसलिए उन्होंने लोकेशन दिया वैसे भी वो अक्टिंग मैंने और ख dear लुको क्यूयों प्रदर शूटिंग नहीं करने का डिसकेस कर रहा है क्या हमारा घ्रेक्टर है वह रग मनें बताना आँ aussie लोकेशन कुछ जादा ही महंगा पढ़ा है यह बात है लोकेशन फ्री हो गया है नहीं है सर कल जो आपका पैसा लोटाने का सीन है ना उसके लिए ड्यूप्लिकेट नोट नहीं मिल रहे हैं तो अरिजनल दे दो हमारे पास कहा है इतना पैसा इस वक्त मेरे पास है ना सर पैसे देखर एक्ट करने वाले आप पहले एक्टर हों क्या मतलब मतलब आपका पफॉर्मस तो ही लेकिन आपको कोप्रेशन भी बहुत अच्छा है तब ही तो मैं हूं पात्म वीवूश है ना अबूलाद एक लाख येलो नमस्कार भाई शंकर मैंने तुझे नहीं इनकों किया पचास अजार येलो नमसकर बैं चरहाए खाकर से उसप्रेशन से इंप्रेस हो जाएंगे दो करोर्ण और νηर्रह जाए अब मैंने दूंगा सफटाना सर मैंने हिंदूंगा मेरा मुर्ण नहीं है पैसे देना तुमने रोग क्यों दिया मैंने दूंगा मेरा मोड नहीं है समझ भी आया तुझे यह क्यों मारा मेरा दिल किया मारनेगा तुमारा आपने गाल पिछाटा खाके बहुत अच्छा किया है इससे रवीचिंद्राइंच सर बहुत इंप्रेस हो गया तु चूप रहा पर्मिशन देतो आपके पिताजी से अशिर्वाद ले लूँ सर ठीक है जाओ सर अब तो आप खोशन है सर इमांदारी से जियो और सब को भी जिए एक बात हो रहे सर आपके मुकाबले मेरी परफॉर्मेंस अच्छी हुई है इसलिए रभी जंदरन सर का फोकस मेरे उपर है दो करोड का भी नर्म हूँ इसी अभी पी समझ भी नहीं आया दो चार और दो और सैड रिलाक्स और अड़े बाप रे बाप रे बाप रे बाप रे बाप यार बुटे में बहुत तम है ओ हो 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 हाँ लुटे को बोल रहा हो तूम क्यों माल रहे हो हम दॉल जा रोड़े अटवरॉं करेंट्र में मैं भी फुल्ली इंवाल हो गया था इंस ओके सर लेकिन गेंब्लूर को बॉलो करने जाहेए नहीं जाया रहा था गलती मेरी नहीं यहां किसकी पर्फॉमस देखकर मैं फुल्ली इंस्पायर हो गया हूं सर्फॉमस अभिस्पायर होगा तुमने किसी भी इंसान को हम एक अच्छे एक्टर एसा नहीं बोलना चाहिए सामने वला करेटर जब हमारी तारीफ करें तो बात बनती है यह थीक है सर, वो लोग कहा गये, मेरे पैसे लिएकर गये वापस देने नहीं हाए, आपने चेंज होकर अपने हाटों से पैसा दिया, वो चेंज हो जाएंगे, तो वापस लोटा देंगे, मतला मेरे डिवान से काम नहीं चलेगा, सिक्वेशन के डिवान पर चलना होगा, एक्जाक्टल मैं हूँ पीवी बूशन पूरा राम पजम भी बूशन अगर आपको मेरी परफॉमेंस अची लगी तो बॉस का बॉस टाइप कीजिए एक स्पेस छोड़िये पीवी ये टाइप कीजिए डबल फाइप ट्रिपल फाइपर बॉट कीजिए प्लीज पुलिस ने नायक के कई एड़ो पर जापा मारी करके ड्रक्स हथियार और कैश बरामत किया है वेरी सून वी अगरेश्ट हैं और दिमॉलिश ने मेरे भाई को मारा है उसे मैं और जिंदा नहीं रहने दूंगा खातम कर दूंगा उसे बले ही वो कितना भी ताकतवर हो कौन है कान है कान है वो तुम सब की मैनत की वज़े से आज हम गुरू तलवार को रेस्ट कर पाएं बट पुलिस कस्टडी में ही मार दिया गया उसे इसलिए हम सब को सस्पेंड किया गया वाट डियू मीडिया को स्पेशली नायक टीम को पता चले आगे का काम हम संभाल लेंगे इस केस को हैंडल करने वाली टीम को अल्रेडी सेस्पेंड कर दिया गया ऑपरेशन स्पेंड डॉक्टर ने कहा है कि दू तिन घंटे में होश आ जाएगा कैर यह चोड़ उस नायक से गबलू को मार दिया ऐसा क्यों कहा तो नायक का सारा ओपरेशन इसे पता है यह अभी जिन्दा है यह हमारे कभजे में है यह उसे पता चलेगा तो वो इसे मार लेगा तुम्हारा नेटवक साउथ में नहीं ऐसा कहा था तो फिर यह क्या है हमारा मेन में बेस साउथ है फिर भी मैंने नौत के बारे में क्यों का यह जानते हो क्यूंकि हमारे डिडिल्स के बारे में मेरे भाई के अलावा सिर मुझा ही पता है यह बात अगर बारा इसका मतलब म अब नहीं सिंदा हो और ये भाई को पता चल गया है एक बार वोई हाँ आज आ जाए तो मिलसे कोई नहीं पचने बाला तेरी इन थम्कियों से मैं तर जाओंगा ऐसा तू समझ रहे क्या कि आपने के लिए न बना रही परोटलोजार में और भारेर हो साउट के बारे में इन्फॉर्मिशन दे रहा था इसलिए सोचा यह बात फोन करके कमिशनर बता टाल भाड़ा करूआख था इसलिए सोचार है वाड़ जब दे वाड़ करोंगा लुफ ज़र फोन में करूँ दा प्लीज शोर सर यस सर बोलो DCP सर पता चला है नायक का नेटवर्क साउथ में भी है गुड़ आई नो बात कीजिए ना सर अरे वो तुम से बात करना अभी तो कहा था कि यह प्रोटो कॉल है सर वल दन भरत थैंक यू सर अगर यहां के सारे गुंडों के हम डिटेल स्टडी करेंगे तो नायक के टच में कोई ना कोई तो जरूर मिलेगा फैंटेस्टिक आई नो यह पावर और यह पावफुल जहां गोली लेगी थी वहां अभी दर्द हो रहा है किसर ओ ना हो तुम तो खुश हो ना ओ शेट उसमें भी तकलीफ है मेरी बेटी का इसमेस आया है मंजुनात मंदिर के पास मेरा इंटजार कर रही है उसे पीक अप करना है इतनी सी बात छोड़िये ना नो प्रॉबलम अचा सर यह बताए यह आपकी बेटी करती क्या है नेक्स्ट यह उसकी शादी करवानी यह स वही बात हुई बाप इस्जत की सोचने लगा तो बेटी बिना बताय फरार हो गई एसा पंडित करते है और पाप्रे क्यों गुस्सा आ गया क्या तुझे नहीं सर टेमपल आ गया बेटी परिनिती आजाओ ड़ादी प्रसाद लाओ तुम भी लेदो यार यह मेरे सबॉर्डिनेट आपेसर है भरत मेरी बेटी परिनिती मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था नहीं किया था नहीं मतलब आपकी लड़की कितनी संसकारी है मुझे विश्वास नहीं हो रहा है वह उसके लिए परवरिश होना जरूरी है अभी अभी आई-पी-एस क अभी ट्रेनिंग लेकर आई है तेरी गर्फ्रेंड की तरह बाप को चीट करके फाशन डेजाइन करने वाली किसी और के मामले में हम क्यों पड़ें यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं जो अपने माबाप को दोखा दे सकती है वह कल अपने पती को भी देखी रहा ऐसा भी होत मेरे साथ बैठो तुम अभी मुझे तुमसे कुछ बाते करनी है हां सुनो जी मुझे अभी सूपर मार्केट जाना था तो फिर गई क्यों नहीं बिल्ली नरास्ता काट दिया गया नहीं नहीं जी मैं तो आप से पूछ कर है जाने वाली थी क्यों देखाना तुमने मंगल अच्छा नमस्ते मैं अज भी पती के दर्शन को भगवान का दर्शन समझती है तेरी सास की तरह नहीं जो स्टाइल मार के विदेशी कपड़ों में घूंगती हो हाई डैडी है मेरी चोटी बेटी आप सबको देख के ऐसा लग रहा है कि मेरी गल्फरेंट को भी आपके फैमिली में ही रहना चाहिए था इतने सारे डिसिप्लीन अगर उसे मिलते तो वो भी बहुत अच्छी होती सही का उसका बाप अगर सही होता तो पूरी फैमिली सही होती घैर जिम्मेदार इंसान होगा स्टॉप इड़ी भरत दिस टू मच क्या हुआ भेटा कोई इस तरह मेरी बुराई करे मैं इस हैं नहीं कर सकती जारी मतलब स्पेन में जो मुझे मिली थी वो आपकी फैमिली में जी हां सर जैसे आपने कहा सारी गलती उसके बाप की है मतलब आपकी है फैशन डिजाइन के कॉंपेटिशन में हन्डर्ट कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था उसमें फर्स्ट आने का टैलेट आपकी बेटी में है जिसे आपने नहीं पहचाना यह आपकी गलती है प्लीज वेट आउटसाइड फॉर मिनिट शूर सर सॉरी डैडी मैं सब समझ गया मैंने सोचा था कि कठोर होके तुम्हें डिसिप्लिन के साथ पालूं लेकिन मेरी डिसिप्लिन तुम्हें ये सब सिखारी इसका मतलब अब मुझे खुद को अपने में बदलाव लाना होगा आज के बाद जिसकी जो मर्जी है वो करो लेकिन मुझे बता के करो किसी तीसरे के मुझे नहीं सुनना मुझे सर चलो चले बहन जानकी तूसी जी भाया चकरपाणी चकरपाणी कहा हो और रहे बढ़े बढ़े क्या हुआ भाया बताता हूं पहले बैठ जो आज तारिख क्या है एप्रिल की चोबिस तारिख है मतलब भाई साहब का जनम दिन है बड़ ड़े कि लगने आगे हमारे भाई साहब कि सिर्व笈 ऐसाहब के बारे में ही बताएंगे और गानां भी दिखाएंगे मैं उनका फैन हो मुझे नहीं पता क्या जब उनकी गार वाले और चाहने वाले उल्य श्रद्धार availability देते हूं दिखाए पूरे देश की जनता भाई साब को चाहती है, मेरे देशवासियों और मेरे चाहनेवादों, मेरे परिजनों और मेरे देश की प्यारे-प्यारे बच्चों अरे, अरे, आज कल ऐसे इंसान कहा है, आज कल तो सब को सिर्फ पैसा ही दिखता है मुझे अपनी जिंदगी में सही राह नहीं दिख रही थी उस वक्त मुझे ये ये फिल्म जगत वालों ने सही राह दिखाई इसमें कई लोगों का सही होग है, कई लोगों का प्यार है और लोगों की दुआ है आज मेरे जनम दिन के आउसर पर ये चंद समू और इन सब का प्यार इनका इसने है इनके आभार के लिए मेरे पास उफास नहीं है मेरी जन्म भूमी यही है, मेरी कर्म भूमी यही है आपने जो मुझे प्यार दिया, उसका मैरी रिद होगा मेरा वादा है कि अंतिम सांस तक मैं कला की सेवा करता रहूँगा क्यूं दुखी हो रहे हो बेटा जिस तरह माबाब बच्चे की परवरिश करते हैं उसी तरह तुम अपने पिता की देख भाल कर रहे हो तुझ जैसे बेटे को पाने के लिए हमारे भाईया ने बहुत पुर्ण किये होंगे बहुत से बच्चे अपना फर्ज निभा नहीं पाते हैं लेकिन तुझ वो फर्ज अच्छी तरह से निभा रहा है आज तु इतना टेंशन में क्यों लग रहा है यार नायक इंडिया आया है ऐसी इंटेलिजनसी की रिबोर्ट है कमिशनर को फोन लगा रहा हूं तो उनका फोन कनेक्ट नहीं हो रहा है हलो ए पुलिस MMS देखा क्या अगर अपने कमिशनर को जिन्दा देखना है तो तु मेरे भाई को लेकर आएगा वो भी अकेला चंचो को लेकर खुमने वाला मर्द नहीं हूं मैं शेर हो आरा हूं इझ मेरे झाल को अखुमने पुलिस मैं मारे वो हूं था Bay मैं नहीं हो पीजडरी ईंससा को रええक यह वो बाईब्स ​जली को तूल सेतो नहीं वाल मेरे आदमियों ने तेरे बारे में बहुत कुछ कहा है दिखने में ओडिनरी लेकिन पावर एक्स्टा ओडिनरी बोलता का मैं करता ज्यादा है मल्टी टैलेंट है जैसे फोन पर तुने पुलिस कहा वो स्टाइल अच्छी लगी दाद देता हूँ तेरे पावर की और कॉन्फिडेंस की भरत मैं भी अब तक 34 मर्डर कर चुका हूँ 16 कंट्रीज की पुलिस पीछे है 113 केसिस में मैं वॉन्टिड है जिसने भी मुझे पकड़ने की कोशिश की उसे डेथ सर्टिफिकेट दे दिया उन में तेरे डिपार्टमेंट के लोग भी शामिल है जो भी मुझे ढूडते आया उसे सिर्फ मेरी फोटो मिली मुझे रूबरू मिलने का मौखा सिर्फ तुझे मिला है इसा है ये किंग नायक ए नायक मैं यहां आया हूँ तेरे भाई को यहां छोड कर जाने के लिए नहीं तुझे खसिट तेवे ले जाने के लिए I'm a gold medalist in 2008 IPS batch मैं जब खाकी पहनता हूँ तो सारे गुंटे अपना रास्ता बदल देते हैं और जो सुधरना नहीं चाहते वो दुनिया छोड़ देते हैं एंटी टेरिरिजम स्कॉर्ट में जब में था तब 26 लोग थे और जब एंटी रावडिजम स्कॉर्ट में था तब 43 लोग थे जब अंडर कोवर ऑपरेशन में था तब कोई हिसाब नहीं था Because final decision मेरा था जब अलिवा था ये सब मेने कर दिखा या स्रिफा ये इस नौट स्मा रिकॉर्ड it's all time record Wow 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 फिम्मत की दाद दे नही होगी it's in my blood लेकिन तेरा Commissioner मेरे पास आया Commissioner, Sir तूने जब मुझे अखाड़े में बुलाया तब तेरी किसमत बदल गए शिकार करने वाले शेर को तूने बड़े पाठी पे बुलाया मुझे एक मिनिट काफी है शिकार करने के लिए दो मिनिट काफी है चीर फाड करने के लिए और तीन मिनिट में दफना कर चल देता हूँ मुझे पार करने पार करने के लिए और दो मिनिट काफी है याग और देते हैं शेल बशुफजए और देते वाले के लिए और देते जाव याट आप प्रावभ साथ में परणा जोड़ा है कि अप्रावक आप जो देगे पर आप्सक्राव जोड़ा है भरत! ट्रावत तकन्द! वर्ना तेरा कमिश्टर अप्नी चांट दो भैठेगा! त्रावेट! नहीं, भरत, बिटा, मेरी बात सुनो, पुलीस वालों को अभी क्रिमिनल के आगे सर नहीं जुकाना चाहिए, भरत, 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 शूट है, भरत, शूट है, भरत, भरत, मैं नहीं बचपूँगा, सर, उस नाहक तक, अज तक, कोई नहीं पहुँच पाया है, भरत, तुम ही हो, जो उसे मात दे सकते हो, इसलिए, मैं चाहता होगी, तुम कच भी करो, लेकिन उसे मार दो, don't leave him, don't leave him, भरत, don't leave him, sir, और टुझे हाँ घाँ अफयाई बरत बरत बीज बीज बीज़ बरत प quests बरत बीज 2011 झाल ! कर दो, कर दो, कर दो! कर दो, कर दो, कर दो, कर, बढ़ा कर दे, कूल भाई साब खूल, इतना गरम मत हो ये, किंग की तरह जीने वाले को, भिखारी के जैसे भटकनी के लिए मजबूर कर दिया, सब कुछ खतम कर दिया, ये भी नहीं पता कि मेरा भाई कहा है, शुकर है कि आप वहाँ से जिंदा आ एक बात तो सोचने वाली है बॉस कि एक अकेला आदमी आता है और आपकी पूरी गैंकी बैंड बजा कर चला जाता है मेरे हिसाब से बॉस उससे पंगा नहीं लेना चाहिए लो चाय पीलो अगर यह नहीं रहेगा तो हमें जंगल से बाहर निकलने का रास्ता कौन बताएगा भाई किसी ने सची कहा है कि बुरे वक्त में जिसे अपने घर में पना दो वहीं उसके चुले पर शुशु कर देता है लेकिन मुझे बुरा नहीं लगा कूल बॉस कूल मेरा नाम सुनते ही लोग थर थर कांपते थे और आज ऐसे नायलाइकों के मुझे कूल सुनना पड़ रहा है कलीम तू कैसे करेगा मुझे नहीं पता लेकिन वो चाहिए मुझे जीजा जी आप जानता है ये कौन है क्रिष्णा भाई साब का बेटा भरत मुझे माफ कर दे बेटा मैंने तुम्हारे साथ दोखा किया मेरे पापा को भगवान मानने वाले आप उस नायक को कैसे भगवान मानने लग गए बताता हूं ये मेरा एकलोता सारा था कल तक ये बिलकुल ठीक था नायक के आद्मिरे से मार दिया साब भाईया इसकी मौत के वजह है डुब्लिकेट नोट नायक का पार्टनर इससे नकली नोटों का धंदा करवाता था सब को जला कर रख कर दो ए सुना लोगों को बरबात नहीं आबात करना सिखो आज तेरे कारण एक इनसान की जान चली गई सुधर जातुम अभी तो सिर्फ मैंने तेरा एक अड़ा जलाया है कल तुझे ही जिन्दा जला दूगा जहां तक सूरज की किरणे पहुंसती है वहां तक मेरा बिजनस है तुम्हें कितना चाहिए जैसा तुम समझते हो वैसे हमारे किष्णा भाई करप्ट पॉलिटीशन नहीं है लीडर मास लीडर और मैं हूँ बॉस नोट फेंक कर अपना काम निकालने वाले को कहते हैं बॉस और मजदूरों की सेवा करके उसका साथ देने वाले को लीडर तुम्हें माफिया के बारे में नहीं पता है सुनो घर आये हुए इंसान को मेहमान समझ कर इस्जत देना हमारी शराफत है सुधर जाओ नहीं तो खत्म कर दूँगा क्या कर रहा है क्या हुआ तुझे बाई लेक्षन का टाइम है ना इसलिए ठीक से सो नहीं पा रहा हूं ठीक है ज़रा गाड़ी को साइट में लगाओ ठीक है भाई क्यां कर दो हुआ प्हाँ तुम् लेक्र लेक्र जाज कर दो रहा हुआ प्हाँ प्हाँ प्हाँ, छल्डों, क्या जोत्थ जोत्थ रहा हुआ भाल, जब और खॉडरा इना नगला, बहु़रा, जाए फड़रा झाल, जाई उड़रा, जड़रा इना लुट है झाल, जैं जा लुट है झाल, झाल, जाल, झाल. कि हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद मुझे पता चला कि भाया और सत्या इस दुनिया में नहीं रहे फिर मैं घर आया तब पता चला कि घर भी बिग चुका है और फिर मैं कृष्णा भाया की मौत का बदला लेने के लिए वहां से निकल पड़ा हमारे रास्ते का में मिली रहा है अब हमें पॉलिटिकल सपोर्ट देने के लिए हमारा नरसिम्मा है फिर कोई प्रब्लम नहीं है जनता ये मानती है कि क्रिश्णा प्रसाद एक्सिडेंट में चल बसे हैं इसलिए हम सेफ हैं अगर सच्चाई साब ने आ गई ना पता चल गया है जिस धाली म करने के लिए निकल पड़ा लेकिन फिर भी वह बच गया तब मैंने सोचा उसके भाई को अपने कबजे में लेकर उसे मजबूर करता हूँ शिवा भाई तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि कृष्णा भाई जिन्दा है सही सलामत है सच जैसे ही तुमने फोन किया तुरंत ही हम एक्सिडेंट की जिगे पर पहुँच गये और आसपास के गाउमालों की मदद से कृष्णा भाईया को हॉस्पिटल ले जाकर उनकी जान तुम अपने चाचा को खो चुके थे तुम्हारे पापा के भी बचने की उमीद नहीं थी कहीं तुम्हें भी कुछ ना हो जाए इस डर से हमने तुमसे ये बात चुपाई शिवा भाईया कैसा है तू मैं बिल्कुल ठीक हूं भाईया आप कैसे हैं भाईया मैं भी ठीक हूं शिवा रुद्रेश और नर्सिम्ह कहा है बूलोब काशी रामिश्वरम तिर्थी आत्रा पर गये हैं मैं उन्हें रोक नहीं पाया भाईया आपको देखने के लिए दिल बहुत Donute नहीं कैसे दावालका स्ट्रेश पर दाप रहा था तुम लोगों की खुशी में ही मेरे खुशी है हमारे सत्या को वीजा नहीं मिल रहा है उसने कहा है वीजा मिलते ही मैं आ जाउंगा तू आगया मैं बहुत खुश हो जिसने तुम्हारे चाचा को बेमौत मारा है वही जिम्मेदार है तुम्हारे पिता जी की इस हालत के लिए उसे जिन्दा नहीं छोड़ना है भरात नहीं छोड़ूंगा पापा को उन्होंने जितनी चोड़ पहुचा ही है उससे कहीं स्यादा छोट में उन्हें पहुचाऊंगा मेरे दिल में चलने वाली बदली की आग उनके खून से ही बुचेगी यह नरसिम्हा, कैबिनेट मिनिस्टर तुम्हारे पिताजी का फॉलोवर रहा है और शाद इसी वज़े से जनता इसे आज भी बोर्ट दे रही है यह है रुद्रेश यानी रुद्रा इसके उपर तेरा मर्डर केसिस हैं और यह है मलेश, बिजनस्मेन कोई भी लेंदेर हो यह तीनों बराबर के पार्टनर्स हैं और यह दोनों इसके लड़के हैं रामू और सोमू और यह लड़कियों का दीवाना है इसके गले में एक मशीन फिट है उसके सहारे यह बोल पाता है यह सभी लोग बहुत ही पावफुल है और इसी वज़े से अब तक बचते आए हैं कुछ दिन हमें सारे रूल्स भूलकर इन पर काम करना होगा भरत एट एनी कोस्ट वी शुड़ नाट मिस नायक और यही तुमारा इस देश के लिए सच्चा तोफा होगा थैंक्यू सर्व नौमल तरीके से उसकी एक्टिवीटी रोकना मुश्किल है आगे भगवान मालिक ऐसा क्यों बोल रहे हो इसका मामुली प्लैन भी बहुत डेंजरस होता है उपर से आप इसे एक्स्ट्रा पावर दे रहे हैं मुझे इसके साथ चलने में तकलीफ होगी डूंट वरी डीशीपी तुम्हारी वर्क एफिशेंसी को देखकर मैंने तुम्हारा डिपार्टमेंट चेंज कर दिया सर कहां सर ट्राफिक में यह तो आफ्रिकन चिंपांसी जैसा लग रहा है यह कंगला गाउं का मनशाराम का बेटा है और नाम बिहारी लाल है कर्सदारों से अपनी जान बचाने के लिए अपने दूर के रिलेटिव मंत्री नरसिम्हा के यहां नौकर बना हुआ है लेकिन इसका हीरो बनने के सपना आज भी स्ट्रॉंग है भरत हमारा पहला टार्गेट होगा मिस्टर बिहांगी आटे को अच्छे से गुंद कर अपने हाथों से चपाती बनाकर प्लेट सहीद खा जाने वाला यह चीव चंद्र चूड़ नाथ इस तरह बोलोगे तो कुछ नहीं होगा चपल की बारिश होगी साइट प्लीज साइट एक्शन आटे को गूंद कर हाथों से शेपाती बनाकर प्लेट सहीद खाने वाला यह चीव चंद्र चूड़ नाथ कट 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 यह क्या है इस तरह डायलोग बोलोगे तो लोग सिन एक्शन आटे को गूंद कर हाथ से चपाती बनाकर प्लेट के साथ खा जाने वाला यह है चंद्र चुड़ा नाथ यह जाकर इसके साथ थालीद होने का काम करो टैनेट इप्रूव हो जाएगा सर आप ही है हमारे फिल्म के हीरो मुझे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला इस ल रहल से थाल सब्सक्राइब करनेटे के बाते भी कुम मिलिस एक शब्द नहीं बल्कि एक जौला मुखि है जिसके अंदर धड़क्ता हुआ लावा होता है जुराख बना दे क्या चारीफ की है खाके की यह श्टायली काफी है दीवाना बनाने की लिए सूपब सुर्भ ऐहों। इस हमरो चिता चिता और पूरी दुनिया के लोग उनको फॉलु करते हैं मैं भी उनके बताए अहिना के रास्ते पर चलता हूँ समझी वड़ आप तक बाहर डालता तुझे पता है, तुझे पता है उन्होंने क्या कहा था, अभी दिखाता हूं, दिखाता हूं, ये देख, देखा तुमने, इनोंने कुछ नहीं बोला, ये है हमारे गांधी का देश, हमारी इस देश में, शांती, साथ, संस्कृति, साभ कुछ है, यह तक एक अगर उनके दू दर्बार में आकर हमारा अदर कर दे के बजाए हमारा आपमान कर रहा हर सही गलत निड़े लेने का अधिकार सिर्फ मुझे है तुझे नहीं वाँ वाँ पुरे शरिव मैंने भास्म लगाई हुई है ीसलिए आप मुझे पहचार नहीं अगर मैं कोई फिल्म स्टार्ट करूगा तो उस फिल्म के हीरो आप ही होगी किड़ने क्यों जॉंगे लिए टाइठल कितना फाइदा दे रहा है तो से मुझे फाइदा होगा लेकर प्रोडूचर यू प्रजेक करने को तयार ही नहीं तो भीज़ तो प्रोडूसर नहीं है नए हीरो को लेकर फिल्म स्टार्ट करने पर कोई साथ ही नहीं देता, पुराने चेहरों के पीछे कब तक भागते रहेंगे, आप इसकी टेंशन क्यों ले रहें, आप इरादा कर लिजे, फिल्म के लिए प्रडूसर अमें मिल जाएगा, जैसे, आपके मामा वो बैंकोक वाल अच्छा, अपना मिनिस्टर नसीम है, समझो, आपकी प्रब्लम सौल, फटाफट कमिशन बताओ, सर, एक परसेंट भी होगा, तो चार क्रोड बनते हैं, फिर वही चिंदी बात, टेक टू परसेंट, सिरिमा में ग्रैंजर होना चाहिए, ग्रैंजर, सर, ये सही नहीं लग क्या सही नहीं लग रहा है, उस कमिने ने कितने की गर्दन मरोड कर पैसे मठो ने पता है, मुझे पता है, मुझे ये इमांदारी की फिलिंग छोड़, बस तू फ्रेमिंग की तरफ ध्यान दे, ठीक है, भीहंगी किद्नी, भीहंगी किद्नी की, जए, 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 कहा हो, यह, एतना लेट, एलेट अठड़ा जी, बामाजी, भीह, अच्छ, किरा थालमेट ना किसी कमीने थिओर ने तिदा लिया है, अगर तुम किस पैसे दोगे तुम्हार थेलमेट लेंगा, तुम्हार थेलमेट लूँगा, पैसे के पेल परूँके है, इस्वार में लॉलिप मैं अपनी बेटी की हीड़त देखकर तुम्हादे सारे जुल्मों को सह रहा हूं लेकिन याद रखो भगवान टुम्हे एक ना एक दिन स्वजा जदूर देगा हम बोल रहा हूं डोदेशaneous में टौनट उन्हें यस में तुम है वोज़िवाल भॉल रहा हूं एस पनों का सॉदा आगै रही चंदरन सार आप कैसे है सर आज मैंने तुम्हारे रियलिटी शो की सीडी देखी यूर अन्बिलीविबल एक्टर वाँ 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 कृष्णा परसाद रियलिटी शो में तुम्हारे टैलेंट को कट नहीं किया जाएगा ऐसा फैसला लिया है तो तुम काम करोगे क्यों नहीं सर आपने मुझे सही बैचाना सर आपका जवाब नहीं सर शो मैं प्रियेटर जो भी लेजी है आप उसे क्रेजी बना देते हैं सर अच्छा मैं एक नया रियालिटी शोव प्रोड्यूस करने जा रहा हूं विद फ्रेश कॉंसेप्ट क्या आप उसमें एक्टिंग कमें नमस्ते सर नमस्ते नमस्ते आओ आओ बैठो बैठो वट्सार रियालिटी शोव न्यू कॉंसेट अब पात है हमारे यह पाँचने से बले अपको कैसे पता चला रवी चंदरन जी का फोन आय था कि आपको रवी चंदरन जी किये थे क्रियेटि बाई बहुत रहते रहत और जी ऑगन आपनाधकम क्यामें प्याला आगये और नीचे आप पूरी तरह से नहीं आए अपका सिर्फ नाम है बैंगकॉग बदरीणा कोई मसाज वसाज नहीं है बहुत क्या हठ से ज्यादा रिचनाई करेक्टर में बहुत सारे से इसके अलाबा इस शो में रियल करेक् और भी पतल लेना मेरी हवेली का दो करोड रुपए फिक्स है स्थाओ करोड रुपए भी महीं लाओंगा इसलिए मैंने फिक्स का नाम लिया मेरा कै्रेक्टर कब से स्टार्ट होगा कल से कल से हूं इसे अपने पास रखें पेन है मैं इसका क्या करूँगा राइटर को के लिए इस डिस्टंस मैंने यहां से यहां से जहाद हो गया स70 मेरी सांसे नहीं की तो फिर सारे लोगों को ऐसे पइन दियो है यह वोड़ सबने आपड़ किसी खूँड़ा किसी को ग्लासुड़ा सूपर, मैं परफर्मेंट्ट्स आराम ... वाँ, इस प्रफर्मेंट्स फेल्ट्टें पड़े क्यों इन रोड़े क्यों है Sir, देखते जाये sir, मेरा परपान्थ वाव, इसन्त इस फंटास्टिक, याँ हाई तांक यू सो मुझ, उस दिन तुम्हारे याने के बाद से, मेरी टाड़ी बदल गए है इस एंकुरेजिंग मी, गुड़ ना मैं बाद में मिलता हूं, यू गो नाओ मैं नहीं जाओंगी, क्या कर लोगे? मेरा कहना मानो नहीं मानोगी, तुम पुलीस वाले हो, इसलिए तुमसे डरू मेरे डाड़ी भी पुलीस में है जस्ट गो आइसेड नो आइसेड गो आइसेड नो मैं उससे सिंदगी भर बात नहीं करूँगी सुन, एंट्री अगर रॉंग हुई न, तो उसका इफेक्ट भी रॉंग होता है पता नहीं वो पुलीस वाला कौन से ऑपरेशन में हैं, तू समझने की कोशिश करियाद डिरेक्टर होकर के लड़क्यों को धपड़ मारते हैं क्या और नहीं तो क्या, वो कह रहे थे आप उसके साथ हीरो बनकर काम करें मेरे साथ अच्छी तो थी, अला सुनो बियंगी जी, आप पागल हो गयें क्या, आपके साथ काम करने के लिए एक्षवर एराय, अनुष का शर्मा, उस रेंज की हिरोईन को लाने की सोच रहा हो, तो आप ये क्या एरे गेरे के साथ काम करने का शौक बाल रहे हैं बहुत उपर की सोचते हो तुम, मुझे भी थोड़ी पैडिंग वेडिंग लगेगी ना, अच्छा, मिनिस्टर से तुम्हारा पढ़्चे करना तुम, आओ, अचलो, चलो, सार, डिरेक्टर भूनेश्वर, मेरे दोस्त हैं, बैंगा को ले बद्रिनाज जी है ना, उनके भ अच्छा एटमा इस वक्त एंटेटेंबंट के मूर में हैं, सो इन्वेस्टमेंट के मूर में आएए, नहीं डौट है, मेटिंग कल रख लेंगे तो ज्यादा रहेगा डैन, डैन, ड्रैन, डैन, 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 डैन कौन है बे तू, बड़े भाई यह हैं इनके भांजे भुगनेश्ष्वार यह हमारे पार्ण और वो है रुद्रेश भाई भाईया कल की पार्टी में यह बड़े अच्छे मूड में थे नोटों को तो ऐसे कागस की तरह लगा रहे थे हैं जी बिल्कुल वहां के लोगों से सुना है कम से कम दस लाग तो उड़ा यह होगा है याद रख यहां का नौकर है तू कैशियर नहीं जा के सबके लिए कौफी ले किया जाता हो जाता हो यह सब क्या है आप हमारे हीरो है आप से कौफी मंगवा रहे हैं टेंशन मतलो से जबसे आपने हैं से हीरो साइन किया इनको जलान हो रहा है लेकिन आप फिल्मत कीजे मैं इसे एक फिल्म के कैरक्टर की तरह ले लेता हूं आप कौफी लेंगा टी येस बात करो तो हम लोग मुद्दे पर आते हैं बात कुछ नहीं है मेरे मामा जी सिंगापूर में एक सेवन स्ट करोड परेकर है मुझे कैश की जरूरत है इसलिए परेकर पाच्छे करोड में दे दूंगा तोटल है दो सो पचासे कर आपको कितने में परवड़े का आप बात करके तहे कर लीजिए बस और किसे कैश का इंतिजाम हो जाएगा बट आप लोगों का भरोसा कर से करें बांज सब्सक्राइब कर देखिए अगर आपको इन पर विश्वास नहीं है तो इन्हें बुरा लगेगा फिर उसके बाद डिल कैंसल हो जाएगी भाई साब आप इतना अपसेट क्यों हो रहा है यह बच्चा है से एक्सपीरियंस नहीं है आप डॉक्यमेंट्स लाकर दे कर देते हैं तो बांजे डॉक्यमेंट लाकर इनके मुझ पर फेंक दो के आपकी चाहिए अरे आप क्यरक्टर में उसा है यह थांक्यू यह कर रहे हो तुम सारी कि सारी चाहिए रहे हैं दिखोए नहीं तक यह बंदर क्या सर आपकी इतनी बैज़ती डॉंट टेक टेंशन स आगे बढ़ने के लिए थोड़ी बहुत बैज़ती पी सहनी पढ़ते हैं दुनिया का कौन सा एक्टर है जिसके साथ यह सब नहीं हुआ है सार इधर दिखे यह क्या है सर मेरी जुबान पर तिल है सार अगर श्राब दे दिया तो सरुनाश वजाएगा इन लों का लिकिन क् गुड सर यह सारे शैतान एक दिन आपके पैरों पर गिरेंगे अच्छा आप जस दिन स्टार बन जाएंगे उस दिन आप इन सब शैतनों को जूते से मार ना नमस्कार काफी बहुत ही अच्छी थी किसने मैं नहीं नहीं किया था इन तक पहुंचाने वाला भी मैं ही हुँ सार उसका तुम्हें यह देंगे अब हांजे लेट्स मोव सिर्फ काफी बनाने और सीव करने का दूल एक और मिलके तो तीन हो जाएंगे हमारे बबलू की मौत का जिमिदार यह भरत है लेकिन आज के लिए भरत अपनी टीम के साथ अपने फादर के ट्रीटमेंट के बहाने बैंगलूर में रहकर अंडर कवर ऑप्रेशन कर रहा है अरे वाह ये बताओ तुम्हें अपना सर फड़वाने के लिए और कोई पथर नहीं मिला क्या ये तो एक पावर हाउस है पावर हाउस इसको छूते ही समझो खत्म एक बार एक किलर मेरे पास आया था मुझसे बोला मुझे चिकेन बिर्यानी चाहिए मैंने बना कर दिया बस रिवेंज वेंज के बारे में छोड़ो बस ये सोचो कि तुम लोग यहां से बाहर कैसे जाओगी अपने भाई के कातिल को मैं नहीं छोड़ूंगा पिर कह रहा हूं कि जिद मत करो तुमारा भाई तो चला गया लेकिन तुम तो हो रोने के लिए अगर तुम्हें कुछ हो गया तो फिर कॉन रोएगा बखवास बंद कर तू जाके कॉफी लेकिया कूल बास कूल लो अभी बाती कर रहे थे और उनका पोन आगिया हाँ भाई मेरा एक दुश्मन है पोलिस वाला जो इस वक्त बैंगलोर में है मैं वहीं पहुंच रहा हूं उसके बारे में डीटेल क दाम कूल हो जाओ ठीक है इस फोटो को फैक्स करो नंबर पीछे लिखा है तुम लोगों को समझाने से कोई फायदा नहीं वक्त जब बुरा आता है तो हुट पर बैठो तो भी कुटा काट लेता है भाईया यह फोटो ज़रा फैक्स कर दीजिए हाँ अच्छा कि कौन है क्या यह फिल्म आर्टिस्ट पुलिस ऑफिसर बन गया क्या मुझे गंद दिखा कर डराता है ना अब देखो कहानी में ट्विस्ट अरे आज कल कई पुलिस वालों ने फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया वह सब छोड़ो नार भाई का जब फोन आया था तो आ कुर्सी पाया हिलने लगेगा सुन रामों बलारी में कोई बैंकोक बद्रीनात नाम का कोई माइनिंग ओना रहे गया भरत रुद्रा बलारी से कॉल कर रहा है ऐसा कोई नहीं है फिर भी इंक्वाइरी करके देखता हूं ना ठीक है दस मिनट में इंक्वाइरी करके बताओ थीक है भाई अब ओल भाई मैंने इंक्वाइरी किया बलारी में बैंकोक बद्रीनात नाम का कोई भी माइनिंग होना नहीं है हां ठीक हरा मोग कर देखते है यहीं समय सबक सिखाने का अब देखना मेरा कमाल कैसे चकर चलाता हूं हलो एक्सकीज मी मेटर क्या है बताएंगे जरा मिनिस्टर को फोन देना है या नहीं देना ये फैसला मैं उसके बाद ही करूंगा बैंकोक बद्रीनात नाम का कोई भी मेलारी में नहीं है पता है पता है तुझे पता है जो मेरे क्यों तुमसे नाराज होने के बाद मैं वापस क्यूं आई हूँ यही ना उस दिन तो तुम किसी सीक्रिट ऑपरेशन में थे यह मुझे नहीं पता था क्या चोड़कर तुम पुलीस वालों को कोई काम नहीं है क्या यार तू हमेशा रॉंग टाइम पर हें क्यूं इंट्री लेती है हौँ कि फ्रोंट कि लिट्गारा रहो थे मेंदें अज़ारी चारा से अज़ार रहो गिर्षांडे ऑारी लगारी आपकते विंडरे चिंडरे कि अज़ारी राइदी henry तिर फ्र्क्राइदें जय अज़ारे अज़ुत्र रहों अज़ारे बीडरे नियों सan儲 सर रहु अप इतने टेंजन में क्यो लग रे मैं? नहीं ऐसा कुछ नहीं है. नो शर्, आप कुछ भी कहिए. आपका चहरा देखर सब पता चल जाता है. इस वकित आप टेंशन में हैं. जब आपने चाचा को फोन किया था, उन्होंने भी पूछा था था र्याद ना, क्या आप टेंशन में हैं? मुझसने ते़ा टेंशन देखाण लहीं जा रहा है बात क्या है यह बता मुझे कुछ नहीं होगा रूत्रा मुहमा का एक्सिटेन प्रेश गया है गया इसीलिए मैं नहीं बता रहा था कहा है ब Dudra यह सभ कैसे हो गया हाँ क्या बोला ए ऐसे बोलेगा तो हमें कर से पता चलेगा ठीक से बॉलना ए नर्सिमा चल्दी से मास्क लागा नहीं तो मर जाएगा यह पापा आ चुके हैं ओके रड़ी कितनी अच्छी डील चल रही थी यह सब कैसे हो गया भाई नर्सिमा डील की बात अभी रहने दो पहले इसकी फैमिली को ख़बर पहुचा दो ठीक है सर आप दुनों लोगों को डॉक्टर ने बुलाया है हां आ रहे हैं चलो हां शुरू हो जाओ देखें बाई हमसे जो बन पड़ा वह हमने कर दिया आगे सब कुछ आप उपर वाले के हाथ में नमस्कार जीश का है कौन है यह लोग यह रूत्रा मामा के बच्चे हैं हमारे पापा काशुष याने के बाद वह आपसे मिलने के लिए आ रहे थे लेकि प्रेसर कहता हूं कि ब्रेन डेमेज हो गया है और बॉड़ी कई जगह से फ्रैक्चर हो गई है तो वह एक जिंदा लाज की तरह रहेंगे सांस लेने में भी तकलीप है मैं पुलिस हूँ ये सुनते ही तेरा ये हाल हो गया और मैं है कृष्णा प्रसाजी का बेटा हूँ ये जान लेगा तो तेरा क्या हाल होगा उधर देख पापा जी ए रुद्रा मैं तुछ से दुबारा मिलूँगा तुझे देखूंगा इसकी उमीद छोड़ चुका था पापा जी इनके हाथ में एक चिठ्थी है मैं जानता था आप मुझे देखने जरूर आएंगे मुझसे ये नरक की जिन्दगी और नहीं जी जा रही है मेरी जिन्दगी और ये मेरी जान आपकी ही दीवी भीख है और अब मौत भी भीख में आप ही दे दीजिए पापा इनकी आकरी इच्छा पूरी करनी है हाँ भया मेरे पापा आकसर कहा करते से जब भी मेरी मौत आये, क्रिष्टन भाया के गोन में ही आये। ऐसा ही होगा, इनकी आकरी इच्छा है, ये काम आप अपने हाथों से कीजिए। मुझे इनकी तकलीफ देखी नहीं जा रही है। ये कैसी किस्मत है मेरी, जिसे अपने हाथों से पाला पोसा। आज उससे ही बेठा है, इसके कानों में नारायन श्लोक पढ़ दो। ठीक है, सुन ले अब ये नारायन श्लोक। ए, तुम मौत के दरवाजे तक कैसे पहुचा पता है। मैंने पापा से कत्तारी की इसलिए। अब तुछे, जिन हाथों से उन्होंने रोटी खिलाई उनी हाथों से, आज तुछे मौत की सजा भी देंगे। इसलिए पापा को मैं यहां लाया हूँ। पापा जी, हो गया। रत्रा, तुम अपने कुल देवता को याद करो। महादेव। अरे रे, हो गया, हो गया, शीन किता हो गया, चलो निकल बाहर, चलो. यह क्या है नर्सिमा, कब से इंतजार कर रहे हैं, यह सी एम लेवल का डॉक्टर है क्या? भया, हमें और कोई काम नहीं है क्या, जरुरत होके तो बुला लेंगे, हम चलते हैं। इमोशनल मत हो यह, टोपी बाजों में एक कम हो गया बस, आप लोग का प्राफिट और बढ़ जाएगा, खुशी मनाईए। यह, सामु, रामु कहा है। कल से मैंने भी उसे नहीं देखा, पता नहीं वह किसके पीछे कहा भटक रहा होगा। तू भी उससे कोई कम नहीं है। क्या सर, आपने जोगा वही हुआ। मैंने कुछ कहा था क्या। आपकी जुबान पर जरूर तील है। आप इने कहा था कि यह कुट्टी की मौत मरेगा। वैसा ही हुआ। भगवान के लिए आप अपनी जुबान से कह दीजिए कि मैं बहुत बड़ा डारेक्टर बनूं। क्यों नहीं। जरूर बन होगे। थैंक्यू सर, थैंक्यू सर। मैं आपके दर्द को समझ सकता हूं। लेकिन क्या करें जो होना था वो हो गया। अब इतनी बड़ी जमीन का सौधा बाकी है। करना तो पड़ेगा ही ना। हिम्मत से काम लीजिए। मैं जारा लेंड के काम से जा रहा हूं। बाद में मिलता हूं। 70 mm का जादू। भिहंगी जी। नाम के आगे किनने लगाए। सुनके अच्छा लगता है। ठीक है। इसमें लैंड के डॉकुमेंट्स हैं। वो लोग इसवक्त जारा गम में हैं। रिलेक्स होने के बाद दे देना। ओके ओके ला। और सुनिये। आपके लिए गुड नियूस है। वो क्या है। हमारे फिल्म में आप हीरो तो हैं। मन महोग रामिया आपकी हीरो इन फिक्स होनी। तुम सही बोल रहा ना। हंडेट पसंट भी हंगी जी। उसने अपनी फिल्म के लिए तीन फिल्में छोड़ दी। रामिया। तेरा मेरा मिलन होगा। क्या बात है बेटा भरत। आजकल तुम्हारे पास मेरे लिए समय नहीं। कहीं कोई टेंशन चल रही है क्या। पुलिस की नौकरी कर रहा है। तो जाहिर सी बाते टेंशन तो होगी ना। पुलिस। हमारा भरत तो ML है ना। भरत तो ML ही है लेकिन इसका सस्सूर पूरिस में है। सस्सूर? मतलब कौन? क्या मैं उन्हें जानता हूँ। आप जल्दी जान जाओगी भाई साब। जाओ तो भरत से ही पूछ लो। भरत? ए भरत? कौन है वो लड़की? मुझे नहीं दिखाओगे। कोई नहीं पपाजी। देखो जूट मत बोलो। मुझे मेरी बहु को देखना है। उसे लेकर आओ। ठीक है पपा। ए शिवा! शिवा! ए शिवा! माना आपके जुबान फिसलती रहती है। लेकिन आपने जिन्दगी में पहली बार कुई अच्छी बात की है। शूट करें। भरत, तुम भाईया को खुश्रकने के लिए क्या-क्या नहीं कर रहे हो। पर उन्हें असली खुशी तब मिलेगी जब वो तुम्हारे सिर पर सहरा बंधा देखेंगे। तुम्हारा और मेरा डिपार्टमेंट अलग हो चुका है। अब क्यों आए हो यहां। परिनिती से मैं अकले में कुछ परस्नल बात करना चाता हूं। यहां परस्नल कुछ नहीं चलता। सब खुल्लम खुला है। क्या कहना है बोलो। ओके। परिनिती हमारे बारे में घरवालों को पता चल गया है। तो तुम भी अगर खुलकर बात करोगी। तो हमारे पैरेंट्स इस पर फाइनल डिसीजन ले सकते हैं। क्या फाइनल डिसीजन लेना है। ऐसे कुछ प्रपोस करता है क्या। बड़ों की कोई इज़त ही नहीं। परिनिती के दो इसे यहां से चला जाए। आइ लव हम डाडी। मैं इनी उसे शादी करना चाहती हूं। आपने ही कहा था ना डाडी। कि आपको किसी और से पता चलने से बहतर है। कि हम दोनों ही आपको यह बात बताएं। यहां लेकिन इस लड़के। यहां। इसे खुद पर बहुत खमन्द है। परिमानदार ओफिसस ऐसे ही होते हैं। इनको खुश करने के लिए थोड़ी तरफदारी करनी पड़ती है। पर इक पर शादी हो जाए। तुम पसंद हो, इसलिए मुझे मन्जूर है। बढ़ उससे पहले मुझे तुमारे फैमिली से मिलना है। वो भी मुझे पसंद आने चाहिए। अगर नहीं आए तो… सर, सभी लोग पसंद आएंगे। लेकिन… क्या लेकिन? देखा, बात चुरू होता ही, प्रॉब्लम चुरूओगा। प्रॉब्लम मेरे लिए नहीं है, सर, मेरे पापा के लिए है। मतलब… सर, मैं एक पुलिस वाला हूँ, लेकिन पापा मुझे एमेले समझते हैं। इसलिए आपको भी जरा मैनेज करना पड़ेगा। कैसे कैसे क्रिम्निल्स को मैंने हैं। उनके आगे तुम्हारे पापा क्या चीज है। क्या बात है। यहां तो सभी लोग खुश नजर आ रहें। सबका परीचाय तो हो गया। यह साहब कौन? यह मेरे फूपा है चक्रबानी। मैंने आपसे कहा था न। यही है क्या वो। नमस्कार। नमस्कार जी। यह तो हमसे ऐसे बात कर रहे हैं जैसे हमें बरसों से जानते हूं। इस शुभकारी की शुरुवात तो तुम्हें ही करनी है। हाँ, वो बात तो सही है। अचा एक बात बताओ, हम इस वक्त नाटक कर रहे हैं यह बात। भरत ने इनको बताई है या नहीं। क्या पता, छोड़ो ना। सम्धी जी, यह मेरा बेटा इसलिए नहीं कह रहा। अब देखो, इसी उम्र में इसने पूरे असेंबली को हिला रखा है। हाँ, पॉलिटिक्स के धोनी हैं यह, वो क्रिकेट फिल्ड में। और यह विधान सभा में। इन्हें देखकर पूरा युववर्ट पॉलिटिक्स में आने के लिए पूरी तरह बेताब है। लगता है इसका माइंड ही विक नहीं, इसकी आँखे भी विक हैं। सच में मैंने भी सुनाय समधीजी। सब यह आपके लड़के को रोल मॉडर, यूथ आइकन कहते हैं। यह क्या है बेटा, यह मुझे इस तरह आँख क्यों मार रहा है। ऐसी बात नहीं है पापजी। दरहसल इने OCDI प्रोब्लम है। सच कह रहा हूँ मैं, यूथ का राज आने के बाद ही देशका उधार होगा। छोटी, देखा, उन्होंने मुझे आँख मारा। तुम्हे मारा क्या? मुझे लगा मुझको। नहीं, मुझे मारा। तो वहां रहते हैं, आपके भी गुरु वही रहते हैं क्या। सिर्फ गुरु ही नहीं, भगवान। भाई साब, भाई डॉक्टर राज कुमार जी की शूटिंग आजकल वहीं चल रही है। शादी का पहला निमंत्रन कार्ड मैं उन्हें ही देना चाहता हूँ। नमस्ते, अरे खुश रहो बिटा, सदा खुश रहो। आप मेरे हमिले दमाद ठीक से खयाल रखना है। खयाल रखुगा। अरे। भाईया, क्या है बोलो। इस रिष्टे को मना करो दो भाईया। क्या कह रही हो। लड़की तो सुशील और सुशील है। लेकिन उसके पिताजी ठीक नहीं है। बाद बाद पर आख मारते हैं। अरे सुनो, उन्हें OCD नाम के एक बिवारी है। ऐसा भारत ने बताया है। देखा, कैसे मैनेज किया हमेने। क्या हुआ। स्टाप, स्टाप, स्टाप अबे, गाली क्यों रोकी भे? जरा बैंगलूर को जाना था। गाली तेरे बाप की है क्या? बड़े भाई, उस पुलिसिये से मिलने के लिए, मैं खुद बैंगलूर आ रहा हूं। नरसे मा से कहो, कोई गेस्ट हाउस बुक कर ले। भारत, तेरे फूफा तो पागल है, मुझे भी पागल बना देंगे। सर, जरा आराम से बात कीजिए सर। लेकिन क्यों, सारी दुनिया कह रही है कि तेरे पिता जी का देहान थो गया। सर, हमारी बात तो सुनिए। सुनने के लिए कुछ नहीं बचा है, सब कुछ समझ गया हूँ मैं, पोलिस वाला हूँ। लगता है किसी मैटर में तेरे बाप ने करोडों का गबन किया है, इसलिए जेल जाने से बचने के लिए ये नाटक कर रहा है। सर, मेरे पापा के बारे में ऐसा गलत मत बोलिये। नहीं तो क्या। मैं खुद नहीं चाहता मेरी बेटी इस गर की भव बन कर रहा है। इसलिए मैं खुद यहां रिष्टा तोड़ने आया हूँ। देखिए सर, वो कौन है, क्या ही ये जाने बिना। आप गलत शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए मुझे भी आपकी बेटी से शादी नहीं करनी है। भारत, इन्हें सच्चाई नहीं मालूम है, इसलिए ऐसी बातें कर रहे है। कम से कम तू तो समझदारी से काम ले। देखें सर, हमें आपको कुछ बताना है। क्या बताना है। भारत, क्या हुआ बिटा, कोई टेंशन है क्या। समधी जी क्या हुआ। मैं आपसे बात करने के लिए आया हूँ। कहीं है न। अमेरिका में जो आपके भाई रहते हैं न सत्या। उन्हें आने में थुणा वक्त लग जाएगा। इसलिए शादी की तारीक आगे बढ़ानिया है साब के लड़के ने कहा है। यह क्या भारत। मुम्रत इसलिए निकाला जाता है ताकि जीवन सुखी रहे। आशिरवाद देने वाले कहीं भी रहें कभी भी आएं। आशिरवाद तो देते ही हैं। मेरी भात मानो। शादी कर लो। जब सत्य आ जाएगा तो एक ग्रैंड डिसेप्शन रख लेंगे। ठीक है पापा। ठीक है ने समदी जी। आए खाना खाते हैं। भरा। तुम एक एफिशेंट और ब्रेव आफिसर तो हो यह मैं जानता हूं। लेकिन तुम इतने अच्छे इंसान हो यह पता नहीं था। एक इंसान को भचाने के लिए पूरी फैमिली स्रगल कर रही हैं मतलब। इस घर में अगर मेरी बेटी आती है तो वह बहुत किस्मत वाली है। गौड ब्लेस यू माइ बॉइ। नमस्ते भाई। अरे आप कितने वीक हो गए हैं। परसनल बातें करने नहीं आया मैं। वह कमीना पुलिस ओफिसर कहां है यह बताओ। पिक्र करने की जरूरत नहीं है। वह काम हर हाल में होकर ही रहेगा। एक खास बात बतानी थी। एक सुपर लैंड की डीलिंग आई है। 200 एकर लैंड है वेलारी में। एक एकड का 10 करोड देंगे तब भी नहीं मिलेगा। सामने वाले को पैसो की जरूरत है। इसलिए 5 करोड पर एकर के हिसाब से देने को तयार हो गया है। अगर आप अहां कर दें तो हम लोग डीलिंग कंप्लीट कर दें। आप 10% कमिशन दे देंगे वह ही बहुत होगा। सारे पेपर्स क्लियर हैं, जरा देख के बताओ। ठीक है भाई, अब चलते हैं। कलीम, हाँ भाई, इन लोगों को मेरी फेलिंग से ज्यादा करेंसी की भूख है। उस पुलिस वाले को हमें ही ढूड़ना होगा। इतना अर्जन क्या है भिहंगी जी। भीना आ अर्जनसी के काम नहीं होता। अढ़ ही पता चल जाएगा। पता नहीं, क्या पता चल जाएगा। जब से यह डील फिक्स हुई है, तब से बस मीटिंग ही मीटिंग हो रही है। शूटिंग तो हो ही नहीं रही है। हलो? भरत, रामू फ्रार हो गया अरे क्या कह रहा है, कुछ समझ में नहीं आदा तुम लोगों को इसकी बात्थे समझ में आ रही है अब है तुझे सुझ गया है, ठीक से बात क्यों नहीं करता है नगता है, इसने वो घुमा दिया है इसलिए पागलों जैसी हारकते कर रहा है ये मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या कह रहा है सर सर आपकी हो इतने टेंशन ले रहे हैं उधर क्या हुआ है मैं बताता हूँ न हमारी डील बहुत बढ़ी है मामी बहुत ही स्मार्ट है कराटे कुंफु सब जानती है चार खीच कर लगया और गले में जो मशीन ती उसे निकाल कर फैग दिया अगर ये बात मेरे मामा को पता चल गई ना तो ये डील कैंसल है मुझ बंद करके खड़ा रहेगा तो तेरे लिए ठीक रहेगा नहीं तो मैं ही तेरा गर्दन काटके चील कवह को खिला दोगा संजा शांत हो जाए सर जस्कूल टाउं ठीक है ठीक है देखो बेटा डॉकिमेंट्स हमें जल्दी दे देते तो लॉयर को देकर लीगल उपीन ने लेकर डील कम्पलेट कर देते हैं कर दिया है वह जब आपके पार्टनर का दिहांत हो गया था आप सब अपसेट थे इसलिए मैंने भिहांगीजी के हाथ में दे दिया है किदर है डॉक्यूमेंट्स टो दे दिया है ठीक से याद कर तो निदेख की तरा आख मत दिखा व आपको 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 तीसरा हाट अटेक क्योंकि वह जान लिवा हो सकता है बस डॉक्यूमेंट्स ना फिर मंगबा लूँगा नो प्रॉब्लम जरा सा टाइम लगेगा बस ठीक है एक बार लैंड दिखा देते तो अच्छा रहता बस इतनी सी बार तो कला जाईए आपको कोई भी किसी के सामने थपड मारता है यह सब मुझसे बरदाश नहीं होता है पता है मैं इस डील को कैंसल करता हूं ने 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 ऐस दो करूं सिर्फ यह बताओ वो कमीना रुद्रा मरा कैसे इनसे तो कम पाप किये थे उसने मतलब ये भी येस मेरी काली जुबान इनका सत्या नाश कर देगी अहां पक्का भाब रे पापा हम इसी तरह लेट करते रहना तो वह जमीन हाथ से निकल जाएगी और दूसरों के हाथों में चली जाएगी सच कह रहा हूं तुझे मान गया मेरे बिटे मैं समझता था तुझे सिर्फ लड़कियों में इंट्रेस है लेकिन आज पता चला तुझे बिजनेस में इंट्रेस्ट है ये मुझे अच्छा लगा पापा जी वो बड़े भाई गोड़ा जी है ना बड़ा भाई गोड़ा अरे वही जो मुंबई वालों के साथ मिलकर गलत धंदे किया करता था ना वही जिसे आपने बुला कर एक बास चिताओं नहीं दी थी क्या हुआ जी वो हाट अटेक से चल बसे हैं ओ हो शीव शीव भगवान की माया चलो चलो देखकर आते हैं उन्हें देखनें के लिए आप जाएंगे इंसान भलें कितना बुरा क्यों नहों मौत के बाद उसे देखने जाना चाहिए आप बहुत लगी हैं जरा सभी उपर नीचे हो जाता तो यह जानलेवा हो सकता था आप यह आप यह अराब से बिठी बॉडी वाड में है या फिर मौचरी में शिप्ट की हूंगे में देखकर आता हूं हां पापा जी आप फिकर बिलकुल मत कीजिए हम लोग यहां है ना है ना है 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 बड़ी डॉक्टर आप लोगों को बुला रहे हैं चलिए चल कर मिल आपको बड़े डॉक्टर बुला रहे हैं है यहां बैच जाए है डॉक्टर को अगर आने में लेट हुआ ना तो कहीं जाएगा नहीं मेरे आने तक यहीं इंतिजार दीजिए ओके नहीं तुम हो क्या सराब इतने घबराय हुए क्यों है कि मौत याद आ गई उसे भी बड़े डॉक्टर ने मुलाया था जब तक डॉक्टर आते उससे पहले ही वो टपा गया था तो आप ही उसी तरह मरेंगे ऐसा सूच रहेंगे बिल्कुल करेक्ट केस किया है क्यों बेटे तुझे मजाक सूच रहा है मजाक करने के लिए मैं त सब मरने के बाद भगवान से मिलते हैं लेकिन तू मरने से पहले ही भगवान से मिलेगा क्योंकि तेरी मौत उसी भगवान के हाथों से होनी है देखना चाहता है उस भगवान को तो देख भगवान दिखा रहा है या मौत दिखा रहा है मुझे अरे यह क्या हो गया है कैसे अचानक निकल लिए यह है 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 बड़े भाई की फैमिली रो मत तुम्हारे पिता देउता जैसे इंसान थे अरे बाबा अरे तु बैट जा वह आनई वाली है तू भी ना अरे इस गुंगे को भी समझाना बहुत मुश्किल है अरे रुक जाते तो वह कि अधर इस रियालिटी शो में कैरेक्टर एक्टर एक्टर करके मर क्यों रहे है इस शो का कॉंस्ट्रेट माफिया पर है इसलिए वालेंस ज्यादा है कि अधर बेख लिया कि यह यह भी चले गए आपने तो कहा था यह नाक और मुझे खून की उल्टी करके मरें अधर कर दिया भाई वैक्यूम क्लीनर से पारफेक्ट करेक्ट बोला मैं तो इंतिजार कर रहा था कि कब मेरे हिरो में पावर आजाए लेकिन अब पता चला तुम तो पहले सी पावर फूर मैं अभी आता है उनकी मौत कसे हुई किसने फूलों का हार चड़ाया उन पर इस बारे में ज्यादा मत सूचना वो ना तुम्हें बारी पड़ेगा क्या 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 ट्रामा करना पड़ रहा है भाई इस दो करोड रूपए के लिए चाहे कुछ भी कर ले गेंडे तु वेर स्वामी का आशिरवाद रवी चंदरन का सपोर्ट सब मेरे साथ है और उसकी टीम मुझे ही इंकरेंज कर रही है प्राइस बनी मेरा फिक्स है समझ गया मोटू तुम्हारे मामा डेड बॉड़ी से भी बात करना जानते है क्या शायद नारेंश लुक बढ़ रहे होंगे तु अभी तक सांस रोखने की एक्टिंग कर रहा है मैं जानता हूँ ज्यादा सांस मत रोख परना बम की तरह फट जाएगा हाँ बहार में जा गेंडे नर्सिमा जब से अपने इस डील में हाँ टाला है तब से एक एक करके सारे पार्टनर्स भगवान को प्यारे होते जा रहे हैं पता नहीं क्यों मुझे देखो जो होनी है उसे बदा कौन रोख सकता है सुनो शाम को मामा जी को भेजो डील पकी करके खतम करते हैं बात समझ में आ गई किसी भी तरह से इस डील को कैंसल करना है तभी परदे के पीछे बैठा हुआ लैंड माफिया सामने आएगा सो लैंड माफिया के टाइटल को जस्टिफिकेशन मिलेगा कंटेंट और कॉंसेट तुम्हारा इंवल्मेंट परफॉर्मेंस हंड्रेट परसेंट हमारा डील हो ग लगते हैं वह लोग आए नमस्ते जी यह मेरे मामा की लोकल वाइफ लोकल यहीं की लग रही है मेरे मामा जहां कहीं भी जाते हैं वहां अपना एक घर और एक स्टेपनी बीवी रखते हैं एक अनाम है काजल काजल मामा की आखो का चैन मैं तो अपने राजा के दिल का चैन हूं इस हसीन काजल को शॉट अन्ड स्वीट में अदा कहते हैं हाँ है है लोकल मामी के लिए जूस लाओ आप से बफ फ्तॉंग पी रहे हैं तो मुझे सोफ्ट क्यों पिला रहे हो एहां मैं भी स्टॉंग ले लेती थोड़ा सोड़ा तो मिला लेती बहुत स्ट्रॉंग है जाने मन आपसे भी ज़्यादा स्ट्रॉंग है क्या भारत तुम्हें मेरे लिए तो स्मेल ही काफी है हमेशा पार्टी ऐसी होनी चाहिए हम उते पर आते हैं हम चल्ट से चल्ट इस डील को फाइनल कर लेते हैं पांच मिनट के अंधेरे में सौंदर असरे आम लुट गया अधा क्या हुआ जब नहीं काड़ी को गराज में ले जाकर उसके पुर्जे खोल देते हैं वैसे मिरसाथ हो गया इसका मतलब मेरे मामा कुछ नहीं कर सकते और मेरे मामा अपको कुछ नहीं मौलूम सच्चा ही जानिये मुझको चेक करने के बाद ही पता चलेगा कि स्वीट किस ने खाया है मेरे तुम लोगों से दोस्ति भी खत्म और यह डेल भी कैंसल इतनी सी बात के लिए डील कैंसल मत कीघे इतनी सी बात क्या इसकी इज़त पर हमला हुआ है चोटी सी बात कहिए प्लीज सब के सामने में आपके सामने हाथ जोड कर माती मांगता हूँ तो ने मेरे जाने मन के इज़त पर अमलाग किया और पहर पकाड़ने की बात कर रहे हो नो डिल इस का इंसर बॉस अगर यह डिल कैंसिल कर रहे है तो हमारी फिल्म क्या हो करो कल की पफॉमस्स देखकर मेरे मामा ने कहा था कि वह खोद इस फिल्म को प्रोडूस करेंगे अब ुझा मामा का सब्सक् MORE Nा मेरे मान का सपुर्ण है ऐसा सब्सक्राइब करो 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 फिल्म केरे हिमत कैसे ही मेरा नाम ले Leaf हम ले सकता हूँ तुने मेरी माद ईसल्भा में सब्सक्राइब लेकिन तुझे मारने के लिए मेरी टंग काफी है इससे देखकर तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई सबसकर मैं क्या चीज हूं तुझ जानता है बस एक फोन करनी की देघरी है नायक और नायक के भाई दौड कर चले रहेंगे नालाय का कौन है उसे बुलाओ देख लेंगे मेरा मामा भी टाइगर है पिल्कुल साही है होटल सेंट आप रूम नंबर 203 गाड़ी में हो या पैदल हो डे में हो या नाइट में हो सिंगल आओ या फिर पूरी फाउज के साथ आओ मामा के दान दोकी सब के पसी ने छूट ज हुई है भाई ने कहा जैसे खत्म होगी मैं घरा कर बच्चों को आशिरवत दूंगा वो तो सच मुछ हमारे लिए भगवान है हम पर उनका आशिरवाद सदेव रहता है अचा सुनू शादी की दूसरे ही दिन हमें गरीबों को खाने के साथ साथ कपड़े भी बाट में है अची बात है अची बात है पाप यह संधी जी कहना था हॉल का डेकोरेशन और कुकिंग और और मैंने दे दिया है और कुछ बचा है तो यह क्या आप हमें मेरा एक ही बेटा है इसकी शादी का सारा खर्चा हम उठाएंगे आप क्यूं यह शादी ऐसी होनी चाहिए कि मिसाल बने आप अब अपने फादर से मिल सकते हैं आप कैसे हैं पापजी भारत मुझे क्या हुआ था ज्यादा खुशी होने की वज़े से बस आपका बीपी हाई हो गया था इसलिए चक्कर आ गया भारत मैं मरने से नहीं डरता हूं बेटा लेकिन बचपन से ही मैं अपनों के सु से वंचित रहा जनता जनता कहते हुए जनता के लिए ही जीता रहा इसलिए मैं तुम्हें खेलाने जुलाने के मौकों को भी कमा बेटा और आज ये सारी खुशिया देखकर मैं और जीना चाहता हूं अपने पोते पोतियों को अपनी गोद में लेकर उनके साथ में खेलना उनके मुह से दादा सुदना चाहता हूँ, उन्हें स्कूल छोड़ने जाना चाहता हूँ. यह सपना पूरा होगा ना, बेटा? पूरा होगा. आपका सपना जरूर पूरा होगा. आपको कुछ नहीं होगा. भारत की फोटो? कृष्णा प्रसाद? इसका मतलब यह है, कि यह कृष्णा का बेटा है. उतना ही नहीं. उसके पिता के साथ घदारी करने वाले, सभी पार्टनर्स को मार दिया है उसने. अब तुई ही बचा है, और वो तुझे भी मारेगा. वो ही भारत IPS. यह तो कृष्णा प्रसाद है. और यह तो लेंड डिलर भूवनेश्वार है. यह है कहा है इस वात्रा? यह भूवनेश्वार है. यह पोलिस ओफिसर भारत है. कृष्णा प्रसाद का बेटा. इसकी फोटो भेजी थी देखाने तुमने? यह तुमने जो फैक्स भेजा था वो यह नहीं था नायक. कूल बास, मैंने ही तुमारी मौद को कुछ दिरों तक और टालने के लिए एक दूसरा फोटो भेज दिया था. चुप, अब तु जिन्दा नहीं बचेगा. कूल बास, कूल. ए नरसी मा, वो पुलिस आफिसर भारत तेरे पास क्यों आया था? अरे भाई, मुझे क्या पता कि वो पुलिस आफिसर आ है? लैंड डिलिंग के चक्कर में वो मेरे पास आया था. मामला करोडों का था, इसलिए हम लालच में आ गए. हमें क्या पता कि वो हमारे साथ खेल खेल रहा है नायक? मुझे इसी वक्त बिहंगी और बैंककॉक बदरिना दोरू चाहिए. चिंता करने की ज़रूत नहीं है, सारा मामला सेट कर दूँगा. हाई गाइस, क्या चल रहा है यहाँ पर? बिहंगी. ओ बिहंगी किड्नी. वोनेश्वर के साथ कहा गया था? लोकेशन देखने गया था. लोकेशन? हैं, वो डेरेक्टर की फिल्म के लिए. डेरेक्टर? डेरेक्टर? यहाँ, अफकोर्स. हीज मेकिग अ मूवी, यहाँ. इसमें भी शक है, क्या? कैसे कैसे लोग हीरो बन जाते हैं. बिड़ा किसी टेलेंट और स्पर वीट के. आयां दे हीरोई, यहाँ, एक और बात बता हूँ. इस हीरो के साथ जो हीरो ही रहना, वो राम्या है, यार. प्रोड्यूसर कोने है, पता है? वो देखो, उनकी एंट्री हो गई. यह है? येस. कौन है? कौन बोख रहा है? ओहो, तू है क्या सिंगवाला भाई? तू कोई माफिया लीडर है क्या? मैंने तुझे बुलाया था ना, क्यों नहीं आया? मुझसे डर गया क्या? वो कहा है? कौन? तेरा भांजा, भुवनेश्वार. तेल कैंसल होने के बाद, उससे तुझे क्या ले ना देना? आरे पहुँ आप ने मर गया। तू अपने आपको ॡॉन कहता है। यजरे जैसे टुच्य डॉन को मैं डांकॉक में ड्राइवर रखता हूँ। अच्छु अच्छु प्रकितना मारेगा? तू राक्षा सेक इनसान है की दे होता है। मेरे मरने के बाद मेरी फैमली को कौन देखेगा मुझे पता है तो डॉन नहीं है तो सिर्फ डॉन का करेक्टर कर रहा है डॉन का करेक्टर ओ तुझे यह भी नहीं पता क्या ठीक है जाने दे यह तो पता है कि यह रियलेटी शो है रियलेटी शो है यह भी नहीं पता तुझे तू पागल है क्या मैं तरही अभी कबर लेता हो रुप जा सार रवी चंदरन सर प्लीज सर में इस पागल के साथ काम नहीं कर सकता सर आपको मेरे परफॉर्मेंस पसंद देशी ले आपके पीछे बठक रहाता सर लेकिन आपने बठकूंगा सर बगवान के लिए इन लोगों क नहीं जानता है ना मतलब रवी चंदरन इस पैन के अंदर रवी चंदरन इस पैन में में नहीं है यह एक प्लान रचा उस भरत ने पक्का पुलिस ट्रैप उस फिल्म के हीरो आप ही हैं मन महोग स्टार रामिया फिक्स हो गई है वो भरत चटानों को निचोड़कर पानी निकालता है और तुम्हें लगता है कि तुम उसे खत्म कर सकते हो हाँ कूल बॉस कूल अब किसी भी वक्त वो यहाँ पर लैंड हो सकता है अगर मेरा गेस करेक्ट है तो अब तक एक साउंड आ जाना चाहिए था है नायद यह बिस और देश कया है यह नग है कर दोगदरा कर दो खो है कुम्हें बिस और कर दोगा तो इसलिए यह थाल अब प्रांड २ियू आओंग्याओ यह थाँ कि Ο कर रहे थुम लाइक ही दूंकर रहाifs Hei अव्यू क न अंकоп टूर्ल पर शर नहीं यह यहां कोई अखCRं कर रहा सब होस्ती करें हैं तो किस्यों को कवर करां नहीं तुम और क्यों करें है यह कोई रियलेटी शो नहीं है वो रियल डॉन है वो रियल पुलिस है और रियल फाइरिंग हो रही है बहुत अच्छे से उसने तेरा यूज किया यूज करना इसे को कहते हैं क्या देखते जाओ सर आपको क्या से क्या बनाता हूं शहाद की तरह निचे उड़कर रख दूग मेरा कोई हाथ नहीं है समझो ते वह नायक है ना बहुत डेंजर अभरत उसे बिलकुल मत छोड़ना किल हिम ठाशाすन रह भी अगया कि तरफ दूप अरे हमारा वक्त ख्राल है मैं तो पैसें के लालच में आकर यह सब कर रहा हूं तू किस लालच में कर रहा था रहे अब तेरी तो देखने में चिंपांजी लगता है तेरा बिलकुल कद्दू की तरह है तो घर में लगने वाली ब्लैक सिंटेक्स पानी की टंकी की तरह है तू हीरो बनने चला एक्टर ने मुझे एक्टिंग की गोली खिला कर चने की ज़ाड पे चड़ा के वापस गिरा दिया अजिए लबंगे! माइकल, व्रिशाल, प्रसाद, वाली भारत, मुझे छोड़ दे, मुझे कुछ मत कर, सिर्फ एक मौका दे दे, मैं कभी नजर नहीं आऊंगा, प्लीज, मौका देने के लिए मैं कोई फिल्म का टारेटर या प्रोडियोसर नहीं हो, पुलिस, प्लीज, मुझे माफ कर दे, मैं तेरे पैर पकड़ता हूँ, उपर ज प्लीजने वाला है, कृष्णा प्रसाद, भारत, प्लीज, मेरे जान बक्स दो, एक बार बुलेट निकल जाती है, तो फिर लॉट कराने का सवाल ही नहीं होता, अच्छा सुनो, नायक बज़ कर निकल गया है, वो एनी टाइम, किसी पर भी और कहीं भी अटेक कर सकता है, ये लीजे पापा, टाइम हो गया है पापा, खत्म कर दीजिए, रावान को, निशाना चूकना नहीं चाहिए पापा, ब्राम नाम सत्य है, दादा जी, दादा जी, क्या है बच्चों, हमें वो बतन ठादे हो ना, अभी देता हूँ, पापा जी, सत्या चाचों को मैंने शादी की स्रीडी भेज दी है उन्होंने वो इस दुनिया में नहीं है तुमने ये जोट की नई दुनिया क्यों बनाई भरत मुझे जिन्दा रखने के लिए ना मेरी खुशियों के लिए ना तो फिर बेटा तुम गुनेगार की तरह सर जुका कर मेरे सामने क्यों खड़े हो मैं बाप होकर भी तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर पाया लेकिन तुमने तो एक अद्बुत दुनिया ही खड़ी कर दी मेरी खातिर तुमने कितनी तकलीफे जीली लेकिन मैंने तुम्हें क्या दिया है बेटा जनन दिया है पापा माना कि मैंने जूट की दुनिया खड़ी की लेकिन मुझे इस दुनिया में लाने वाले आप ही है ना पापा जन्म दाता को, जब संतान थोड़ा प्यार देता है, तो कहते हैं बहुत है, लेकिन बेटा, साथ चन्मों से भी बढ़कर तुमने मुझे प्यार दिया है, मुझे सब कुछ मिल गया, मुझे अब और कुछ नहीं चाहिए, पपाजी, पपाजी, क्यों घबरा रहे हो तुम बेटा, मुझे कुछ नहीं होगा, तुम्हारे जैसी उलाद से दूर करने के लिए भगवान भी सौ बार सोचेंगे, मेरे बच्चे, अगर मैं मर गया, तो तुम्हारा ही बेटा बनकर मैं दुबारा जन्म लूँगा, और फिर तेरे ऐसानों का कर् हुआ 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 है